इस पे तो कलर भी नहीं आ रहा। दिख रहा है, ये विजिबल है इसमें ये कलर, ठीक है, हाँ चल ठीक है, ओके। तो हमने पढ़ा था there are five physical division of India. क्या क्या बताओ नाम। पहला the great northern mountain belt, विशाल उत्तरीय पर्वतीय पेटी। देखो रेंज होती है उसको बोलते हैं श्रृंखला, बेल्ट को बोला जाता है पेटी, ठीक है। अंतर होता है, हम जियोमॉर्फोलॉजी में पढ़ेंगे आगे जाके कि क्या डिफरेंस होता है बेल्ट में, रेंज में, माउंटेन में, ठीक है। और भी चीजें होती हैं जैसे ऑक्सीडेंटल, ओरिएंटल, इनमें भी डिफरेंस होता है, आगे पढ़ेंगे। दूसरा क्या था, द ग्रेट नॉर्दर्न प्लेन्स, विशाल उत्तरीय मैदान, द ग्रेट पेनिनसुलर प्लेट्यू, विशाल प्रायद्वीप पठार। फिर था हमारा द आइलैंड ग्रुप, द्वीप समूह, द कोस्टल प्लेन्स, तटीय मैदान। हाँ होता है, किसमें होगा बताओ, तो हमने मैप में पढ़ा था। हाँ आएगा वो कंटिनेंट नॉर्थ अमेरिका में, पर कंट्री कौन है उसमें? आप थे नहीं शायद उस क्लास में, आप बताओ। नॉर्थ अमेरिका पढ़ रहे थे तब देखा था आपने। ग्रीनलैंड में क्या लिखा है अभी देखो खोल के, डेनमार्क कंट्री का वो पार्ट है। डेनमार्क जो कंट्री है that lies in the Europe, but the Greenland is still the colony of Denmark. Denmark की अभी भी कॉलोनी है। कंटिनेंट पूछा जाएगा तो नॉर्दर्न अमेरिका के अंदर, कंट्री पूछा डेनमार्क, तो इसका मतलब नॉर्थ अमेरिका में कितने कंट्री हो गए, कोई मान लो ये पूछे आपसे तो, तो क्या क्या होगा? मैक्सिको नहीं करेंगे, मैक्सिको, यूएसए, कनाडा और डेनमार्क, चारों, ठीक है। यूरोप में भी है तो उससे क्या फर्क पड़ता है, Russia is also in Europe and Asia, Turkey भी यूरोप में भी एशिया में भी दोनों, तो इसलिए इसी तरह से डेनमार्क भी यूरोप में भी है और आपका नॉर्थ अमेरिका में भी है। ऐसे ही साउथ अमेरिका में नीचे अगर आप देखोगे तो एक आइलैंड है, स्टैनले आइलैंड लिखा होगा नाम, दिख रहा है ये यहाँ पर दिख रहा है? हाँ, ब्रैकेट क्या लिखा है, UK, so that is still part of UK. हाँ तो यूके भी साउथ अमेरिका में लाई कर, territory of UK lies in South America. अब कल इंडिया जाकर के इस अर्जेंटीना को कब्जा ले तो इंडिया भी दोनों जगह हो गया भाई, एशिया में भी, हाँ टेरिटरी ऑफ इंडिया हो जाएगा वहां भी जाके, है ना। मिल गया आपको साउथ अमेरिका में? साउथ अमेरिका निकालो, नॉर्थ अमेरिका निकाल रखा आपने। हाँ इस इससे आगे चलो और आगे चलो। हाँ ये देखो, इसमें सबसे नीचे एक आइलैंड दिख रहा है अर्जेंटीना के पास, है ना? हाँ तो उसमें यूके लिखा है ब्रैकेट में, हाँ तो यूके का पार्ट है अभी भी। एक्चुअली क्या था, इस स्टैनले आइलैंड पर ऑयल का डिस्प्यूट है, क्रूड ऑयल का। तो ये अर्जेंटीना और यूके के बीच में डिस्प्यूटेड आइलैंड, तेल मिल गया तो लड़ पड़े कि मेरा है मेरा है। तो यूके पावरफुल है, यूके ने अभी तक इसको कैप्चर कर रखा है, ठीक है। तो ये होता है, ऐसे डिफरेंस होता है। स्टार्ट करें तो हम पढ़ रहे थे पहले वाला, the great northern mountain belt. तो इस ग्रेट नॉर्दर्न माउंटेन बेल्ट के अंदर हमने पढ़ा there are three further division of it. इसको फिर से तीन डिवीजन, आप ऑनलाइन पढ़ते हो तो अभी Geography नहीं पढ़ा बिल्कुल भी, कोई बात नहीं, तो अभी स्टार्ट करते रहो, देखते रहो, यहीं से ही स्टार्ट है। कल पहला लेक्चर था Indian geography का, कुछ पुरानी चीज़ होंगी मैं बता दूंगा। हिंदी में लिखते हैं इंग्लिश में, ठीक है, कोई बात नहीं। तो तीन तरह का हमारा ग्रेट माउंटेन बेल्ट को हमने फिर से डिवाइड करा है। अभी हम पढ़ रहे हैं इंडिया का फिजिकल Geography, मतलब भू आकृति। तो भारत की भू आकृति पढ़ रहे हैं कि आकृति कैसी नजर आती है। तो हमारा जो इंडिया है वो कैसा नजर आता है, जो आपका पहला पहला फिजिकल मैप दिया हुआ है वैसा नजर आता है। तो ये इस, इस सैटेलाइट पिक्चर है, वो फिजिकल है, ये पॉलिटिकल है। तो उसमें दिख रहा है ऊपर जो ब्राउन कलर है इसका मतलब हाइट माउंटेन है, बीच में ग्रीन कलर इसका मतलब प्लेन है, और नीचे ये जो आपको ट्रायंगुलर शेप में येलो कलर दिख रहा है ये मतलब प्लेटू है, पठार है। और तट के साथ साथ, कोस्ट के साथ साथ फिर ग्रीन कलर दिख रहा है, तो वो हमारे तटीय मैदान है, कोस्टल मैदान है। और हमारे दो द्वीप समूह है, एक अंडमान निकोबार, एक लक्षद्वीप। तो ये पांच तरह से डिवीजन है। तो हम सबसे पहले वाला ऊपर वाला पढ़ रहे हैं, द माउंटेन बेल्ट। तो ये जो नॉर्दर्न माउंटेन बेल्ट है इसको फिर से भू आकृति के अनुसार तीन प्रकार से विभाजित किया गया है। क्या क्या बताइए? एक को कहा गया है ट्रांस हिमालय,
ग्रेट बस कपड़े लेके आ रहा है।
ट्रांस हिमालय, एक हिमालय, और ट्रांस हिमालय को ट्रांस हिमालय ही कहा जाता है हिंदी में भी।
तो गया ही कपड़े लेने हैं। नहीं, अभी नहीं, एक को शिफ्ट हो।
और यह है आपका हिमालय, और तीसरा है आपका पूर्वांचल, ठीक है। तो ये आपके तीन तरह के डिवीजन हो गया। तो हमने समझा था कि भाई ये ट्रांस हिमालय क्या है, हिमालय क्या है, पूर्वांचल क्या है। तो क्या क्या डिफरेंस है इनमें। जो आप ये मैप देख रहे हैं तो इस मैप के अंदर अगर सिंपल ये वाला आप देखें मैप, तो ये जो ऊपर वाला माउंटेन दिख रहा है ये, इसको कहते हैं ट्रांस हिमालय, ऊपर वाला। इसको उत्तरोत्तर हिमालय भी कह सकते हैं, हिमालय के उत्तर में, ठीक है। इसका निर्माण ये नीचे वाले हिमालय के निर्माण से पहले हुआ है, ठीक है। इसको आगे भी समझेंगे कि हिमालय कैसे बना, पर अभी बस इतना ही जानो कि ऊपर वाली जो श्रृंखलाएं हैं, रेंज है, पर्वत जो है वो पहले बना है, नीचे वाला बाद में बना है। तो जो जितना नीचे आता जाएगा वो और नया और नया और नया, ठीक है।
अरावली नहीं, अरावली तो ये है बेटा, शिवालिक। सबसे नीचे शिवालिक है तो शिवालिक सबसे नवीनतम पर्वत है हिमालय का, ठीक है। तो हम ये देख रहे हैं हिमालय, तो ये उत्तरोत्तर हिमालय, ट्रांस हिमालय, ये जो पूरा दिख रहा है आपको यहाँ से यहाँ तक, ये क्या है? हिमालय। और ये वाला जो आपको दिख रहा है नॉर्थ ईस्ट में, उत्तरी पूर्वी राज्यों में, तो ये आपका पूर्वांचल। तो ऐसे तीन तरह डिवीजन है। तो हमने ये वाला स्टार्ट कर रखा है, ये पढ़ रहे हैं ट्रांस हिमालय। तो इस ट्रांस हिमालय को हम पढ़ रहे थे, तो इसके अंदर हमने समझा आगे जाके कि इसको फिर से तीन तरह से डिवाइड किया हुआ है। पहले इसकी विशेषता समझी कि कैसी चट्टानों से बना हुआ है, ओल्डेस्ट। तो इसके अंदर पृथ्वी की पुरानी सबसे प्राचीनतम चट्टानें भी पाई जाती हैं, उनको क्या कहते हैं? आर्कियन चट्टानें। तो जो पृथ्वी हमारी है 4.5 बिलियन ईयर पुरानी पृथ्वी मानी जाती है, तो विश्व की सबसे पुरानी चट्टानें इसमें पाई जाती हैं, आर्कियन चट्टानें। क्यों पाई जाती है अलग बात है, पढ़ेंगे, ठीक है। दूसरी इसकी क्या विशेषता है, इसके अंदर एक पदार्थ पाया जाता है, मटेरियल पाया जाता है, जिसको कहते हैं ओफियोलाइट सूट, और हिंदी में भी इसे यही कहा जाता है, ओफियोलाइट सूट, ठीक है। और ये क्या होता है बताइए? एक ऐसा पदार्थ जो दो प्लेटों को जोड़ सकता है। तो ये प्लेट क्या होती है, हमारी जो पृथ्वी के सबसे ऊपर वाला हिस्सा है, इसको हम कहते हैं क्रस्ट। तो ये जो क्रस्ट है पृथ्वी की, ये टुकड़ों में डिवाइडेड है, छोटे-छोटे टुकड़ों में डिवाइडेड है ऐसे। वैसे ये लिथोस्फीयर डिवाइड है, पर हम अभी क्रस्ट ही बोलेंगे क्योंकि हमने जियोमॉर्फोलॉजी नहीं पढ़ा है। तो ऐसे टुकड़ों में डिवाइड है, एक टुकड़े को प्लेट कहा जाता है। और ये प्लेट के नीचे जो है कैसा मटेरियल है, कैसा पदार्थ है, एक थोड़ा सा विस्कस, मतलब फ्लूइडिक, मतलब बिल्कुल पानी की तरह भी बिल्कुल ना ठोस ना तरल, दोनों के बीच का जेल टाइप का, जैसे शहद होता है, शहद नुमा है, इसको क्या कहते हैं? एस्थेनोस्फीयर। और हिंदी में भी एस्थेनोस्फीयर ही कहते हैं, पर दुर्बलता मंडल भी कह दिया जाता है। तो ये दुर्बलता मंडल के ऊपर ये प्लेट रखी हुई है, तो ये कुछ ऐसी स्थिति हो गई जैसे कि शहद की बाल्टी के ऊपर लकड़ियां रखी हुई हैं। तो आप लकड़ी हिलेंगे तो शहद भी हिलेगा क्योंकि हिल सकता है। तो ये कुछ ऐसा ही है कि प्लेट हिलती है तो ये भी हिलता है। जैसे कल भूकंप आया था तो कैसे आया, हो सकता है नीचे कुछ हिल गया हो तो ऊपर वाला हिल गया हो, होता है कि नहीं? तो ये ऐसे ही भूकंप आते हैं, इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे सब प्लेट टेक्टोनिक्स में क्या होता है। पर इस दुर्बलता मंडल के ऊपर ये प्लेट स्थिर नहीं है, ये चलती है, चलायमान है। तो इनके चलने से सभी हलचलें होती हैं। जितने भी भूभौतिकी आप चीजें देखते हैं, जियो फिजिकल, भूभौतिकी मतलब जियो फिजिकल, जियो मतलब अर्थ, फिजिकल मतलब भौतिक, जो आप कुछ चीज को महसूस कर सकते हैं, टच कर सकते हैं। जैसे भूकंप महसूस करा कल, वोल्केनो ज्वालामुखी, उसको देख सकते हैं, पर्वत, पहाड़, पठार, मैदान, ये सब देख सकते हैं ना। तो ये सभी भू भौतिक आपकी आकृतियाँ हैं, ये सभी भूभौतिक आकृतियाँ इसी कारण बनती हैं, इन प्लेट के दुर्बलता मंडल के ऊपर चलायमान होने से। अब कैसे बनती है वो हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, अलग से पढ़ेंगे, बट अभी बस इतना जानिए कि दो प्लेटों के नाम है, एक प्लेट का नाम है इंडियन प्लेट, भारतीय प्लेट, और एक प्लेट का नाम है यूरेशियन प्लेट। ऐसी सात बड़ी बड़ी प्लेटें हैं, दो ही समझेंगे अभी। तो ये इंडियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट को चिपकाने का काम इस ट्रांस हिमालय के अंदर ये पदार्थ कर रहा है। तो दो प्लेट है, मान लो ऐसे आ गई तो ये बीच में चिपक गई, चिपक जाएँगे तो एक बन जाएँगी बाद में। तो ये ओफियोलाइट सूट ट्रांस हिमालय में पाया जाता है, ठीक है। और ये ऐसा पदार्थ दुनिया में बहुत कम जगह ही पाया जाता है, यहाँ मिलता है, एक एंडीज में मिलता है और एक अल्प्स में मिलता है, जो माउंटेन अभी बन रहे हैं, ठीक है, समझ गए। तो ये हमने इसकी विशेषता के बारे में पढ़ा। अब हमने फिर ये भी पढ़ा कि ये जो आपका ट्रांस हिमालय है इसको फिर से कितनी श्रृंखलाओं में डिवाइड किया हुआ है, तीन श्रृंखलाओं में डिवाइड किया हुआ है। क्या क्या? काराकोरम, तो हिंदी में भी काराकोरम भी कहते हैं, नाम सेम है। लद्दाख, ये सुने भी होंगे आपने, और तीसरा झांसकर। ये तीन रेंजेस हैं इसके अंदर। तो हमने सबसे पहले पढ़ी थी काराकोरम। इस काराकोरम को और क्या क्या नाम से बोलते हैं बताओ? कृष्णागिरी, ये भी कहा जाता है इस काराकोरम को। बाहिरगिरी, जो बाहर की तरफ पड़ते हिमालय के, तो वो भी कहते हैं बैकबोन ऑफ एशिया। तो इसके तीन नाम हैं, कृष्णागिरी, बाहिरगिरी और हैं, हाँ बिल्कुल पूछे जाते हैं आपके एचसीएस में तो सीधे यही आ जाएगा कि back backbone of Asia, Asia की रीढ़ की हड्डी, तो यही पूछ लेते हैं किस श्रृंखला को कहते हैं, इस काराकोरम को कहते हैं। तो इसकी जो ऊंचाई है वो 6000 मीटर से ऊपर है काराकोरम की, तो एक ऊँची श्रृंखला है। तो इसके ऊपर बहुत टेम्परेचर ठंडा रहता है, क्योंकि इतना हम अभी समझेंगे कि ऊंचाई के साथ टेम्परेचर कम होता है, बाकी जलवायु में पढ़ेंगे कि क्यों कम होता है। इतनी ऊँची होने के कारण इसके ऊपर बर्फ जम जाती है, बर्फ जम जाती है तो ग्लेशियर बन जाता है। इसके अंदर कुछ प्रसिद्ध ग्लेशियर पाए जाते हैं जो हमने कल पढ़े थे, जैसे एक उसमें से फेमस है कौन सा, सियाचिन, दुनिया का सबसे ऊँचा ग्लेशियर सियाचिन, वो इसी में मिलता है। इसके अलावा और भी मिलते हैं, ब्याफ्रो, बालतोरो, हुंजा, हिस्पार, सकारीमिरी है, आप उनसे देख लेना, हमने कल पढ़े थे कि क्या क्या इसमें ग्लेशियर मिलते हैं। ऐसे इसके अंदर कुछ चोटियाँ पाई जाती हैं, पीक्स, जो आठ किलोमीटर से भी ऊंचाई की हैं। जैसे एक केटू, जो केटू है वो भारत की सबसे ऊँची चोटी है। राकापोसी, जैसे आप इस वाले मैप में देखिए, चलो कोई नहीं, दोनों एक ही हो गए। तो देखो ये वाला जो दिख रहा है, देखो इसके अंदर आप देख सकते हो, ये डिजिटल मैप, यही दिक्कत होती ये है। तो इसके अंदर दिख रहा है आपको, ये के टू है, बिल्कुल यहीं पर है ये। तो ये के टू है आपकी, ये सबसे ऊंची चोटी, दे, अपने देश की सबसे ऊंची चोटी। वो बात अलग है कि ये हिस्सा अभी किसके कब्जे में है, चीन के कब्जे में है, पर हमारी सबसे ऊंची चोटी ये के टू, ये इसी काराकोरम श्रृंखला में पड़ती है। तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं मैचिंग में कि आपको बोलेंगे कि नंगा पर्वत किस श्रृंखला में पड़ती है, के टू किसमें पड़ती है। तो मैचिंग में एच सी एस में ऐसे बहुत सवाल आते हैं आपके, सात से आठ क्वेश्चन इसी चैप्टर से आने वाले हैं। दोनों पूछ सकते हैं। हाँ, अगर मान लो सवाल में ये हो कि भाई ट्रांस हिमालय, पूर्वांचल हिमालय की चोटियों को मैच करो, तो अगर आपको के टू दे रखी है तो उसको आप पूर्वांचल से नहीं मैच कर सकते हैं, ट्रांस हिमालय से। और अगर एक विशेष रेंज ही दे दी गई है कि काराकोरम लद्दाख में है या झांसकर में है या आपके पीर पंजाल में है, तो काराकोरम में है। ठीक है, तो वापस चलते हैं हम उधर ही। हम पढ़ रहे थे काराकोरम को, तो इसमें बहुत चोटियां हैं, एक सबसे ऊंची चोटी के टू। ठीक है, अच्छा इसके बाद आते हैं लद्दाख पर, यहाँ से स्टार्ट करना है तो ठीक है। नेक्स्ट है लद्दाख, हिमाचल में है, नहीं वो उसमें हिमालय में, हिमालय की मिडिल रेंज हिमाचल में लद्दाख। तो ये लद्दाख क्या है, ट्रांस हिमालय की एक श्रृंखला है, बट वैसे ये एक्चुअली में क्या है, एक इंटर माउंटेन प्लेट्यू। इसको क्या कहते हैं हिंदी में, अंतर पर्वतीय पठार। तो एक अंतर पर्वतीय पठार है लद्दाख। तो एक श्रृंखला नहीं है, ये एक पठार की तरह काम करता है। तो अंतर पर्वतीय पठार क्या होता है, शायद हमने कल भी पढ़ा था कि दो माउंटेन के बीच में पड़ने वाला पठार। तो माउंटेन तो क्या होता है, पर्वत तो कुछ ऐसा होता है मैदान से ऊंचा। तो तकनीकी भाषा में जिसकी ऊंचाई 300 मीटर से ऊंची हो वो पर्वत हो जाता है। पर उसका जो ऊपर वाला सिरा है वो कैसा होगा, पीक होगा, चोटी नुमा होगा। किंतु पठार कैसा होता है, पठार ऐसा होता है मैदान से ऊपर उठा हुआ, किंतु आपका हाँ 300 मीटर से नीचे, मतलब जीरो से 300 मीटर के बीच का पठार हो सकता है, किंतु उसका जो ऊपरी सिरा है वो कैसा होगा, समतल होगा, प्लेन होगा। तो ये पठार होते हैं, पर्वत होते हैं, ये मैदान होता है। तो अंतर पर्वतीय पठार या इंटर माउंटेन प्लेटू कैसा है, जो दो पर्वतों के बीच में आ गया है।
नहीं नहीं, उनको वो अलग चीज है। देखो वो ड्यून्स होते हैं, है ना, वो ड्यून्स होते हैं, वो अलग चीज है, जो रेत के टीले होते हैं वो अलग चीजें हैं। ऐसे ये चीजों को मिलाओ मत, इसको देखो, ये होता है इंटर माउंटेन प्लेटू, ठीक है, आगे बात समझ में।
बाबू शक्तिमान
तो लद्दाख के नॉर्थ में भी एक रेंज है, साउथ में भी रेंज है।
बाबू शक्तिमान आए बाबू शक्तिमान आए
नॉर्थ में है उसे क्या नाम है?
ओ पागल।
बाबू शक्तिमान।
ओ पगलेट।
लद्दाख के नॉर्थ में जो रेंज है उसे क्या नाम है? अभी तो पढ़ा है आपने, वो चोटी है काराकोरम। तो लद्दाख के नॉर्थ में है काराकोरम, लद्दाख के साउथ में कौन सी है? झांसकर, और ये है आपका लद्दाख। तो इसके दोनों तरफ पहाड़ हैं, बीच में पड़ने वाला ये एक पठार है। ऐसे बहुत से पठार होते हैं, जैसे बोलीविया का पठार। तो जो बोलीविया का पठार है दक्षिण अमेरिका में, वो भी एक अंतर पर्वतीय पठार का उदाहरण है। इंटर माउंटेन प्लेटू का एग्जाम्पल है बोलीविया का प्लेटू। ऐसे ये लद्दाख भी एग्जाम्पल है। हम इसको आगे जाकर के जलवायु विज्ञान में, क्लाइमेटोलॉजी में पढ़ेंगे कि मान लो ये आपका क्या हो जाता है, माउंटेन है, ये प्लेन है। अगर इधर से विंड आ रही है, विंड मतलब इधर से अगर पवन आ रही है, तो इस पर्वत के लगेगी, कहाँ जाएगी? बैक नहीं करेगी। अगर मान लो इधर से हवा ऐसी चल रही है इस तरफ, तो हवा कभी उल्टा नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि पीछे से तो धक्का ही लग रहा है,
ऊपर चढ़ते ऊपर चढ़ते जाएगी।
माउंटेन के टकरा के कहाँ जाएगी?
ऊपर चढ़ती जाएगी भाई।
नहीं नहीं, मान लो ये पूरा सामने माउंटेन है, चाहे ऐसे आ रही है चाहे ऐसे आ रही है, इधर से आ रही है, बहुत बड़ा माउंटेन है ऐसे, ठीक है।
पानी नहीं आया? तू बोल क्या है उसको?
इसको हम थ्री डी में नहीं दिखा सकते, आप वैसे समझिए पूरी दीवार माउंटेन है, हवा इधर से आ रही है, चाहे तिरछी आ रही है चाहे ऐसे आ रही है चाहे सीधी आ रही है, उससे मतलब नहीं।
फ्रेश वाटर वाली चला। दूसरी टूटी चला दूसरी।
अब इसके टकराई अब कहाँ जाएगी?
दोनों में।
देखो हवा है जो पीछे से चल के आ रही है, तो कोई कारण होगा क्यों चल रही है, क्योंकि पीछे से उसे पुश लग रहा है, दबाव आ रहा है। फिजिक्स में एक सिद्धांत होता है बर्नौलीज थ्योरम, तो उस बर्नौली प्रिंसिपल के अनुसार ही चलती है। तो पीछे से दबाव है उसके ऊपर, पुश है, तो पीछे तो जा नहीं सकती। अब इसके टकरा के अर्थ के अंदर घुस नहीं सकती, तो एक ही उसके पास रास्ता रह गया है, ऊपर उठना। हवा आएगी, इसके टकराएगी, ऊपर उठेगी। इसको हम क्लाइमेटोलॉजी में पढ़ेंगे जाके कि जब भी कभी हवा ऊपर उठती है तो वो क्या बनाती है, क्लाउड बनाती है,
पाँच दस मिनट रुक जा आ जाएगा। नहीं आया? नहीं आया क्या पानी?
कहते हैं एडियाबैटिक कूलिंग ऑफ एयर, ठीक है।
बाबू मिले।
हम इसको क्लाइमेटोलॉजी में
बाबू।
अरे वो लिया।
बड़ा डिटेल पढ़ेंगे, बस अभी इतना जानो कि क्लाउड
क्या ले आओ?
रुके है। अरे वो लिया गिलास।
केवल और केवल उठती हुई हवाई बना सकती है, फिर हवा नहीं बना सकती।
अरे आजा यार।
नीचे गिरती हुई हवा कभी बादल नहीं बना सकती, केवल बादल उठती हुई हवा ही बनाएगी।
अरे आजा।
ये होगी तो बादल है क्या? बादल कुछ नहीं है, बादल हवा ही है। हवा का एक गुबार है जो नंगी आंखों से दिखने लग जाता है, किंतु इस हवा के अंदर क्या अभी मॉइस्चर नहीं है? आपको क्या लगता है इस कमरे में है मॉइस्चर?
इस मॉइस्चर है, पृथ्वी के ऊपर कोई हिस्सा ऐसा नहीं है जहाँ मॉइस्चर नहीं हो।
है है।
बस होना क्या है, ये एक हवा किसी तरह ऊपर उठ जाए तो बादल बन जाएगा, वही जो इसके अंदर मॉइस्चर है, नमी है, वही बरस जाएगा। वो बात दूसरी है कि किसी में ज्यादा है तो ज्यादा बारिश हो, किसी में कम है तो कम हो।
तो मेरे जैसे बंदा जाते हैं यार मेरे जैसे बंदे जाते हैं।
पृथ्वी के हर सरफेस के ऊपर मॉइस्चर है। अगर आप डेजर्ट में जाओगे तो वहां भी मिल जाएगा।
बाबू यार ऐसी कटिंग करवा दे लाल को लाल लग जाए बहन।
अंतर सिर्फ इतना है कि कहीं पे हवा ऊपर नहीं उठती है, कहीं गिरती है, तो कहीं ऊपर उठती है तो बादल बनाएगी, नहीं तो नहीं बनाएगी।
भाई नमक दे दे यार प्लीज।
बादल बनने के लिए ये एक अनिवार्य स्थिति है, रिक्वायर्ड कंडीशन है। क्लाउड तभी बनेंगे, only and only form when air rises.
अभी लेक्चर छोड़ी है दो मिनट।
तो अगर बादल बन गए तो फिर क्या होगी?
अरे वो है खुला पड़ा है।
वर्षा वृष्टि, बारिश हो जाएगी।
खुला पड़ा है उसके अंदर डब्बे के अंदर।
अब ये हवा ऊपर से जाके जब इधर नीचे उतरेगी तो नीचे गिरती हुई हवा कभी बादल नहीं बनाती। और वैसे भी समझ सकते हैं इसको लेमैन टर्म में कि जितना भी इसके पास मॉइस्चर था, आर्द्रता थी, वो इधर ही खत्म हो गई,
लालू
चल यार भाई यार।
इधर वो शुष्क हो गई है, तो इधर कोई बारिश नहीं।
मैं
इसमें नमक डाल पहले।
ठीक है, तो जो माउंटेन की ये वाली साइड है, इस साइड को कहा जाता है विंडवर्ड साइड, पवनोमुख।
मैं इस रूम का मालिक इस रूम का मालिक हूँ।
ठीक है, पर्वत का पवनोमुख
धरती के हिसाब से क्या करते
ये ये मेरे अंडर में रहा करेगा।
क्षेत्र या आप कहें कि ढाल
पढ़ लेने दे
अब ये शेर
वाली
दो मिनट।
बनता है मेरे।
को कहा जाता है लीवर्ड साइड।
बिल्ली
अब आप हिंदी में भी लीवर्ड कह सकते हैं, बट ये है पवन विमुख।
कान काट के जाएगा ले।
ठीक है,
हैं? तू अपने लेक्चर ले ले।
डाल दी इसमें भाई। लेक्चर ले रहा हूँ।
तो लीवर्ड भी कह सकते हैं या पवन विमुख, वो पवनोमुख।
आया मारे दो सौ
तो रेनफॉल कौन सी तरफ होती है, विंडवर्ड या लीवर्ड?
मज़ाक किया था।
नहीं, फिर वो गलत बोल रहा हूँ, विंडवर्ड या लीवर्ड?
हाँ यार मुझे पता नहीं
अरे मैं क्या नहीं करता।
विंडवर्ड। तो ये वाली क्या है?
क्या तू तू बहन मज़ाक ही करते हैं पीछे।
रेन एरिया है,
अरे यार सही में वो कटिंग करवानी है यार बहुत
वर्षा वृष्टि क्षेत्र है।
भले भोसड़ी के पचास रुपए लगे वीआईपी कटिंग करवा।
लीवर्ड वाला क्या कहा जाता है? रेन शेडो,
कल यहाँ पे वो नमकीन रखी तो मैंने खा ली पता नहीं कितने दिन को आई थी कितने नहीं जाएगा क्या
शुष्क क्षेत्र या वर्षा छाया क्षेत्र, इसको ऐसे भी कहते हैं। तो जहां वर्षा नहीं होती तो
ओए
बैठ ले।
हमेशा पर्वत के उस तरफ वर्षा होती, इधर नहीं होती।
कितना
जैसे मैं उदाहरण आपको दूं, ड्राई, ड्राई साइड, ठीक है। जैसे मैं आपको अगर एग्जाम्पल दूं तो आप इसी मैप के अंदर देख रहे हैं, ये वाले मैप के
सेवेंटी एट
पहुँचने में
अंदर,
हम्म।
भाई का वेट हो
इसी मैप में देखो, ये इंडिया दिख रहा है आपको।
सही में गैस कर मेरा कितना?
चलो कोई नहीं, वैसे बनाते हैं।
कोई
I don't know.
नहीं वैसे बताना।
ये क्या है इधर? राजस्थान है, नीचे गुजरात है, यहाँ पर एक माउंटेन रेंज पड़ती,
हम्म। कितना कर
सही है।
पर्वत श्रृंखला पड़ती है, आप उसमें भी देख सकते हैं। नाम क्या है इसका? अरावली, आपके यहीं पड़ती है ना, हरियाणा में भी आती है, दक्षिणी हरियाणा में, राजस्थान में, गुजरात में, दिल्ली में।
उसको ठीक दे दूँगा।
तो दिल्ली में भी है, दिल्ली यूनिवर्सिटी जाइए मिल जाएगी।
आपके भी साथ ले आएगा सब बढ़ जाएगा। लिंक भी बढ़ जाएगा। लिंक का छोटेपन की प्रॉब्लम
ये रिज जो है ये है आपकी अरावली।
तो मॉनसून का जब समय आता है तो इधर से हमारी क्या आती है, विंड्स आती हैं, इनको
ले ली मैंने।
कौन कौन रहेगा चलना
मॉनसूनल विंड्स कहते हैं, ठीक है, मॉनसूनी पवनें कहते हैं। तो ये अरावली के टकराती हैं, इधर की तरफ क्या कर देती हैं, बारिश, क्योंकि ये विंडवर्ड साइड होगा, ऊपर उठ के जब नीचे गिरती हैं तो इधर वर्षा वृष्टि नहीं होती।
लो। ऐसा ऐसा
तो इधर शुष्क हो गया तो शुष्क क्या बन गया, डेजर्ट। तो ये इधर क्या बन गया, मरुस्थल हो गया है। हाँ, बे ऑफ बंगाल से आती हैं। एक्चुअली क्या होता है, ये विंड ऐसे घूमती है, ये इनकी डायरेक्शन होती मानसूनी पवनों की, ठीक है।
हाँ।
तो इसके टकराती हैं, इसके इधर वर्षा वृष्टि नहीं करती। अब जैसे ये इधर से इधर आ रही हैं, तो ऐसे यहाँ भी एक माउंटेन है, यहाँ पर इस माउंटेन का नाम है वेस्टर्न घाट, पश्चिमी घाट।
तू ट्रेन में क्यों गया?
तो इस पश्चिमी घाट के इधर ये बहुत ज्यादा वर्षा वृष्टि करती हैं, किंतु इधर नहीं करती, तो ये भी शुष्क एरिया है।
लेट क्या करेगा
अब ऐसे ना मत बोलो, विंध्याचल अलग रेंज है, सतपुड़ा अलग रेंज है, नहीं वो अलग रेंज है, वो पश्चिमी घाट नहीं, ये पश्चिमी घाट वेस्टर्न घाट ये है, ठीक है।
वेटिंग में है वो कंफर्म
चलो वहाँ चले जाइए
जहां भी वर्षा वृष्टि होती है उस वर्षा वृष्टि में एक इंपॉर्टेंट रोल माउंटेन का होता है, ठीक है। इसको ओरोग्राफिक रेनफॉल बोलते हैं, ठीक है, जो माउंटेन के प्रभाव से होती है।
बैठ जी कोई भी खाली सीट मिलेगा ठीक है
तीन ही तरह की रेनफॉल होती हैं, इनमें से एक होती है ओरोग्राफिक। तो माउंटेन का एक बड़ा रोल होता है।
ठीक है।
तो हम इसको क्यों समझा रहे हैं या क्यों समझ रहे हैं, क्योंकि हम इस लद्दाख को पढ़ रहे हैं। लद्दाख जब अंतर पर्वतीय पठार हो गया, इंटर माउंटेन प्लेटू हो गया है, तो it is, it will remain dry whether winds come from this side और whether wind come from this side. तो इधर से आएगी तो इधर रेनफॉल हो जाएगी, it lies toward the leeward side. इधर से आएगी तो it again lies toward the leeward side. So Ladakh does not receive rainfall from both side, उसको कहीं से पानी नहीं मिल रहा है। तो इसकी वजह से लद्दाख एक क्या बन गया, जहां वर्षा नहीं होगी तो क्या बन जाएगा वो, मरुस्थल।
डेजर्ट।
जहां वर्षा नहीं होती उसे क्या कहते हैं, मरुस्थल। जहां पर 25 सेंटीमीटर से कम रेनफॉल हो एनुअली, वार्षिक वर्षा वृष्टि से मरुस्थल कहते हैं। तो लद्दाख एक डेजर्ट है। कैसा डेजर्ट है, कोल्ड डेजर्ट, शीत मरुस्थल बन गया है, क्योंकि ऊंचाई पर भी स्थित है, तो इंडिया का एक कोल्ड डेजर्ट है। देखो बहुत सवाल आते हैं ऐसे मेंस में पूछ लेते हैं कि डेजर्ट के बारे में लिखो इंडिया के, तो बच्चे केवल थार का मरुस्थल लिखाते हैं जो राजस्थान में पड़ता है, वो इस लद्दाख को भूल जाते हैं। अब केवल मरुस्थल पूछा है तो उसमें आपसे ये नहीं पूछा है कि भाई गर्म मरुस्थल या शीत मरुस्थल, दोनों लिखने हैं।
दो रोटी बाद में खाऊँगा।
तो लद्दाख को हमेशा याद रखना है कि ये भी एक हमारा क्या है, डेजर्ट है,
एक मैं खा लूँ।
हम्म।
ठीक है।
दो तू खाएगा, एक मैं खा लूँ।
अच्छा, इस लद्दाख में एक इंपॉर्टेंट बात क्या है, इसके ऊपर कुछ
तेरे लिए कुछ लेके आऊँ?
हैं?
तेरे कुछ लेके आऊँ मार्केट से?
लेक्स पड़ती हैं बड़ी फेमस,
लस्सी कहाँ लेके जा रहा है?
और आप मैप में भी देखोगे एक लेक का नाम है
एक दे दे, दो को क्या करूँगा?
बताओ।
यांगसो,
कहाँ?
मार्केट से कुछ लेके आऊँ?
हाँ?
एक लेक का नाम
मार्केट से कुछ लेके आऊँ तेरे
हाँ।
मिलेगा सोमोरीरी,
दो सेक्स की पुड़िया।
तीन रुपए वाली।
ढूंढो इस लेक को, सोमोरीरी, हम्म,
तीन रुपए वाली।
क्या करने आ रहे हो बता।
पोंगियांगसो, हिंदी में भी लिखा होगा ना, ये आपके इंग्लिश वाले एटलस है। हाँ कोई बात नहीं, हाँ आप एटलस लेना, एटलस पकड़ नहीं होते जो, हाँ कोई नहीं। तुम दिखाओ इनको कहाँ है पोंगियांगसो, इंडिया चाइना बॉर्डर के ऊपर पड़ रही है अभी तो आपको। हाँ इसी पर सैन्य क्या चल रहा है, गतिरोध चल रहा है, आपको पता होना चाहिए। कल ही तो आपके रक्षा मंत्री ने राज्यसभा लोकसभा में भाषण दिया है इसी बात को लेकर के, और सवाल उठा रहा है विपक्ष कि भाई क्या हमारी सेना पीछे हट गई। तो ये पोंगियांग सो जो है झील, इसी के ऊपर झगड़ा चल रहा है। गालवान घाटी जो इसे ऊपर पड़ती है थोड़ा, तो यहाँ भी झगड़ा चल रहा है इसी पोंगियांग लेक के ऊपर ही। तो वो एट फिंगर एरिया है, वो जो एट हिल है वो अब फिंगर की तरह है, तो फिंगर एरिया है। अब ये एक सवाल उठाया जा रहा है कि पहले हम फोर फिंगर एरिया तक पेट्रोलिंग करते थे, पर अब जब से ये गतिरोध हुआ है हम अब दो तक ही कर रहे हैं, तीन पे भी नहीं कर रहे। और रक्षा मंत्री मान गए हैं, इंडिया मान गया कि ठीक है अब जो यथास्थिति है वो बरकरार रखो। तो ये विपक्ष सवाल उठा रहा है, तो इसका मतलब आपने दो फिंगर एरिया उनको दे दिए, तो ये एक सवाल उठाया जा रहा है। ठीक है, जो भी है हमें Geography के हिसाब से देखना है कि पोंगियांग सो क्या है, एक लेक है जो लद्दाख में पड़ती है, ये सवाल पूछा जाता है। ये दोनों लद्दाख में है, पर ये पोंगियांग सो कौन से कंट्री के बॉर्डर पे साथ पड़ रही है, इंडिया और चाइना। तो ये सवाल पूछते हैं कि इंडिया चाइना के बॉर्डर पे वो जो लेक है, उस लेक का क्या नाम है, पोंगियांग सो। और ये कैसी है, फ्रेश वाटर लेक है, मीठे पानी की झील है। दो तरह की झील हो सकते हैं, मीठे पानी की, खारे पानी की। देखो जो मीठे पानी की झील है वो या तो वर्षा के पानी से बनेगी, मीठा होता है, या नदी के पानी से बनेगी, या बर्फ पिघल जाए तो बनेगी, क्यों बर्फ भी तो मीठे पानी से बनती है। खारे पानी से कौन सी बनती है, या तो समुद्र के पास कोई झील हो, या आपके रेगिस्तान इलाके में। रेगिस्तान की झीलें भी अक्सर सलाइन हो जाती, खारी हो जाती। क्यों? क्योंकि पानी है, मान लो इस झील के अंदर वाष्पीकरण ज्यादा हो, इवोपोरेशन ज्यादा हो, डेजर्ट में बहुत गर्मी होती है, तो क्या है, फ्रेश वाटर उड़ जाता है, नीचे नमक रह जाता है, तो धीरे धीरे वो लेक कैसी खारी हो जाती है। अब यहाँ पर ये जो पोंगियांग सो है तो fresh water, three idiot movie देखी है? थ्री इडियट मूवी में लास्ट में जो लेक दिखाई जाती, दिखाते हैं ना, वो लद्दाख में वो यही लेक है पोंगियांग सो। बट ये जो लेक आपको दिख रही है सोमोरीरी, थोड़ा नीचे दिख रही होगी, ये कैसी है, ये सलाइन लेक है। सोमोरीरी, सोमोरीरी, तो ये कैसी सलाइन लेक है, खारे पानी की है। अब एक बड़ा सवाल ये उठ जाता है कि भाई यहाँ तो ऐसा तो कोई हॉट डेजर्ट भी नहीं है कि वाष्पीकरण जहाँ हो, ना यहाँ आसपास समुद्र है, कोई समुद्र दिख रहा है क्या? तो फिर ये खारे पानी की कैसे है? ऐसे ही ऊपर देखोगे तो एक साल्ट पैन भी लिखा होगा, इधर कहीं देखोगे तो जी क्या लिखा है, सोडा, ये देखो ले, लेक के नाम देखो, कहीं साल्ट पैन लिखा है, ठीक है, कोई नहीं, आपके एटलस में नहीं दिखाया हुआ है, ठीक है, कोई बात नहीं, नहीं दिखाया हुआ है। एक साल्ट लेक भी ऐसी ऊपर। तो सवाल यह है कि ऐसी सलाइन लेक क्यों है यहाँ पर इस एरिया में? कारण है कि बहुत समय पहले, कितना समय पहले, लगभग लगभग 90 मिलियन ईयर अगो, नब्बे दस लाख वर्ष पूर्व, यहाँ पर एक समुद्र हुआ करता था इस क्षेत्र में। उस समुद्र का नाम था तैतीस सागर, तैतीस सी। तो वो तैतीस सागर जो है वो अब भर गया धीरे धीरे, या उसका जो उसके अंदर जो अवसादी चट्टाने थी, सेडिमेंट्री रॉक्स थी, उन्हीं से हिमालय बन गया। थोड़ा बहुत जो पानी रह गया तो वो अभी भी झीलों के रूप में वहां पाया जाता है। तो सोमोरिरी टाइथिस सी का, टेथिस सी का एक बचा हुआ पार्ट है, इसीलिए ये सलाइन है। ठीक है, आपसे सवाल केवल यही पूछेंगे कि लेक के नाम बताओ, एरिया बताओ। ठीक है, तो लद्दाख में ये एक फेमस बात है। इसके अलावा लद्दाख में कुछ क्षेत्रीय मैदान भी पाए जाते हैं। वो, वो मैदान भी आप एटलस में ढूंढो मिलेंगे। क्या क्या मैदान पाए जाते हैं? एक तो नाम है आपका दीपसांग प्लेन, जिसके ऊपर दीपसांग प्लेन, विपक्ष के नेता ने फिर सवाल उठाया कि दीपसांग प्लेन में भी झगड़ा हुआ कि यहाँ की जमीन भी दे दी गई है चीन को। तो दीपसांग प्लेन मिलेगा, मिल गया। हाँ, इसी तरह एक आपको सोडा प्लेन मिलेगा, ये बहुत ऊपर लिखा होगा, आपको लगेगा तो काराकोरम से भी ऊपर है, किंतु काराकोरम तो इधर ही खत्म हो गई। ये लद्दाख जो है इधर ये पूरा क्षेत्र ऐसे लद्दाख है। ठीक है, एक लिंगी तैंग प्लेन भी मिलेगा। ठीक है, और इधर देखोगे तो थोड़ा ये कौन सा है, देवसाई प्लेन है ना, ये खैर उधर चीन की तरफ, उधर कश्मीर की तरफ पड़ता है। तो आपको ये जरूर याद रखना है, दीपसांग प्लेन इंपॉर्टेंट यही है, यही पूछा जाता है। तो कुछ क्षेत्रीय मैदान भी यहाँ पाए जाते हैं पठार के ऊपर। क्वेश्चन मैं बताऊंगा ना अभी आपको, सवाल पूछेंगे अभी आते हैं। ठीक है, तो ये आपकी लद्दाख के बारे में है। अगली रेंज कौन सी है? झांसकर। तो झांसकर आप देख पा रहे हैं, इस झांसकर को तिब्बत के अंदर कैलाश रेंज भी कहा जाता है। इसको तिब्बत के अंदर कैलाश रेंज भी कहते हैं। लिखा होगा तिब्बत की तरफ, कोई बात नहीं, चलिए आप लिख लीजिए, बुक में दे रखा होगा। ठीक है, हाँ हाँ पढ़ लेना। कैलाश रेंज भी कहते हैं कहाँ? तिब्बत में। कोई विशेष इसके ऊपर चोटी नहीं है, कोई ऊंची श्रृंखला नहीं है, तो कोई ग्लेशियर भी नहीं है। ठीक है, किंतु इसके अंदर एक दर्रा पड़ता है बड़ा प्रसिद्ध। क्या पड़ता है? दर्रा पड़ता है। दर्रे को क्या कहते हैं? पास।
दर्रे या दर्रा, ठीक है। तो ये दर्रा क्या होता है, पास क्या होता है? माउंटेन के अंदर कोई बहुत ऊंचा माउंटेन है तो उसके अंदर थोड़ा बहुत गैप मिल जाए तो वहां से क्रॉस किया जा सकता है। जैसे माउंटेन चल रहा है, ये ऐसे पूरा माउंटेन चल रहा है, मान लो यहाँ थोड़ा सा ऐसे गैप मिल गया तो इस गैप में से इस माउंटेन को क्रॉस किया जा सकता है। इनको कहा जाता है दर्रे, गैप्स।
सीपी है सीपी।
नहीं, एक ही पहाड़ी है। रेंज क्या होती है? कंटिन्यूअस पहाड़। देखो इस, इसको ऐसे समझो कि ये मैदान है, एक कोई पहाड़ ऐसा हो सकता है, एक कुछ ऐसा हो सकता है, ऐसा, ये भी तो पहाड़ है ऊंचा है, ये आइसोलेटेड माउंटेन है, इकलौता माउंटेन है, तो इसको कहते हैं हिल, पहाड़ या पहाड़ी या माउंटेन भी कह सकते हैं, ऊंचा है तो, छोटा है तो हिल। इसको कहते हैं रेंज, श्रृंखला, कि लगातार चलना। तो जो श्रृंखला है उस माउंटेन रेंज के अंदर मान लो अगर कहीं पर ऐसा हो जाए, थोड़ा सा आपको ऐसे नीचापन मिल जाए, घाटी नुमा चीज मिल जाए, तो इस घाटी से आप क्या है इसके श्रृंखला के उधर जा सकते हैं कि नहीं जा सकते रेंज के, तो इसको कहा जाता है पास, दर्रा। तो आप शिपकिला दर्रा जैसे एक प्रसिद्ध दर्रा है, रोहतांग दर्रा सुना होगा आपने। तो ऐसे बहुत से दर्रे होते हैं, दर्रों की बहुत विशेषता महत्व होता है। क्यों? क्योंकि ऊंचे ऊंचे माउंटेन को इन पासेस के थ्रू ही पास किया जा सकता है, नहीं तो नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो ये जो आपको लद्दाख रेंज दिख रही है, इसके अंदर एक बहुत प्रसिद्ध दर्रा है, उसका नाम है शिपकिला। नहीं, ऐसे मत बोलो, कुछ ही मत बोलो, जोजीला। ये सवाल आएगा, आप फिर शिपकिला कराओगे। जोजीला पास, जोजीला दर्रा, ये दिखा रखा है। दर्रा जो होता है मैप में, पास जो होता है इस सिंबल से दिखाया जाता है। कहीं है? हाँ ठीक, ये ठीक है, नई एटलसों में पास नहीं है, हाँ कोई बात नहीं, आप उसको बना लीजिए। कहाँ बनाएंगे? ले शहर दिख रहा है, ये ले दिख रहा है, और इधर श्रीनगर दिख रहा है, है ना। तो आप इसको यहाँ से बीच में बना लीजिए। हाँ वैसे झांसकर के ऊपर है तो थोड़ा इधर बनाएंगे। तो ये है आपका जोजिला दर्रा। तो ये किन दो शहरों को कनेक्ट करता है? लेह को श्रीनगर के साथ, लेह को श्रीनगर के साथ जोड़ता है। और इसी दर्रे से एक राष्ट्रीय राजमार्ग बनाया हुआ है, नेशनल हाईवे। आप एटलस में थोड़ा पीछे चलिए, जहां पर आपको एक ट्रांसपोर्ट ऑफ इंडिया का मैप मिलेगा, भारत का परिवहन। इतना पीछे नहीं, इंडिया में पीछे चलिए, छोटे छोटे मैप मिलेंगे आपको, जहाँ रीजनल मैप खत्म हो जाएंगे उसके बाद और आगे चलो, हाँ और आगे चलो, तो ये छोटे छोटे मैप आ गए। इसमें कहीं ऊपर लिखा है देखो ट्रांसपोर्ट ऑफ इंडिया, और आगे चलो इसमें, हाँ इंडिया रोड्स, इनलैंड वाटर, ये सब लिखा होगा ऊपर, ये पढ़ते चलो टाइटल।
ये आ गया, और आगे चलो, ये क्या लिखा है, इंडिया रोड्स इनलैंड वाटरवे सब लिखा है ना, परिवहन का मैप दिया है। तो इसमें लेह और श्रीनगर के बीच में जो राष्ट्रीय राजमार्ग दिखा रखा है उसका क्या नाम है, नेशनल हाईवे वन ए और डी। तो ए मत बोलो, जो दिखा है वही बोलो, सवाल में ए भी आएगा डी भी आएगा। वन डी दिख रहा है ना लिखा, उनको भी दिखाइए। तो ये सवाल भी पूछ लिया जाता है कि लेह और लद्दाख से जो राष्ट्रीय राजमार्ग जोड़ता है उस राष्ट्रीय राजमार्ग का क्या नाम है, या जोजिला दर्रे से जो पास होने वाला राष्ट्रीय राजमार्ग उसका क्या नाम है, तो वन डी। ज्यादातर मैचिंग के क्वेश्चन आते हैं सुमेलित करने वाले, तो इसे याद रखेंगे, ठीक है। तो ये तो हो गया आपके झांसकर के बारे में। आगे चले तो ट्रांस हिमालय की तीन रेंज हो गई, बस एक पास है, कोई चोटी नहीं, कोई ग्लेशियर नहीं, कोई विशेष बात इसमें नहीं है। अब इसके बाद हम आते हैं ट्रांस हिमालय के बाद हिमालय। तो सबसे पहले इस हिमालय के बारे में कुछ विशेषताओं की बात करते हैं, इसकी क्या क्या विशेषता है। सबसे पहले इसका एक्सटेंट मतलब फैलाव, ये कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है। ये माउंटेन पामीर नॉट से लेकर के नामचा बरुआ, तो हिंदी में भी नामचा बरुआ करेंगे, पामीर की गांठ, नोट भी बोल देते हैं और गांठ भी कह सकते हैं। तो पामीर की नोट से लेकर के नामचा बरुआ इस स्थान तक फैला हुआ है, नहीं अरुणाचल में, हाँ अभी बताते हैं सारा। तो आप अगर इंडिया के मैप को देख पा रहे होंगे तो ये आपका जम्मू कश्मीर है, इधर नेपाल है, ये आपका सिक्किम है, अरुणाचल प्रदेश स्टार्ट हो जाता है ऐसे, ठीक है। तो ये जो आप मैप देख रहे हो, इसी मैप में ये देखिए कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है। यहाँ पर आपको दिखेगा थोड़ा इस तरफ पामीर नॉट, इंडिया से बाहर है, हाँ इंडिया से बाहर है। नहीं नहीं नहीं, ये तिब्बत में कैसे पढ़ सकता। देखो ये दिख रहा है इधर ऊपर दिख रहा है पामीर नॉट, ये लिखा हुआ। तो ये पामीर जो नॉट है ये आपकी पाकिस्तान, चीन, अफगानिस्तान उन तीनों के बॉर्डर पर पड़ता है, ठीक है, बॉर्डर एरिया पर है। हाँ तिब्बत तो ये वाला क्षेत्र कहलाता है, ये तिब्बत है पूरा, ठीक है। तो ये पामीर नॉट है, वहां से फैला हुआ है और ये लिखा है नामचा बरुआ, दिख गया इधर इस मैप में दिख रहा होगा। तो ये यहां से यूं है पूरा का पूरा यहां तक, नामचा बरुआ तक, ऐसे इसका फैलाव है।
ठीक है, तो ये पामीर नोट से लेकर यहाँ पर है आपका नामचा बरुआ। अभी देख भी लिया आपने मैप में कहाँ है, देखेंगे और आगे। तो इसका कुछ इस प्रकार से फैलाव है, ऐसे तीनों कंट्री के बॉर्डर पर है, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना, ऐसे। तो उधर बॉर्डर लगता है ना तीनों का, उधर पड़ता है। तो ये यहाँ से लेकर इसका फैलाव है। अब इसका अगर आप शेप की बात करें कि भाई इसका शेप कैसा है, और ये लगभग लगभग आप डिस्टेंस अगर देखेंगे तो ये आपकी लगभग लगभग 3500 किलोमीटर की चौड़ाई तक आपका फैला हुआ है। तो इसकी लेंथ इतनी है, लंबाई। और अगर इसकी ऐसी चौड़ाई की बात करेंगे तो चौड़ाई जो है somewhere it is 400 kilometre but somewhere it is 150 kilometre. तो 400 किलोमीटर कहीं पर चौड़ा है, कहीं पर 150 किलोमीटर चौड़ा है, ठीक है, कहीं ज्यादा कहीं कम। तो ये इसकी लेंथ और ब्रेड्थ की बात हो गई। अब इसके अगर शेप की बात करो कि इसका आकार कैसा है, तो ये कैसा आकार है इसका, कुछ इस तरह से है कि पामीर नोट जब आती है तो ये पामीर नोट से मुड़ जाता है साउथ की तरफ ऐसे, और नामचा बरुआ से भी ये किधर मुड़ गया, साउथ की तरफ। तो एक्चुअली में इसका कुछ ऐसा आकार है, ऐसा आकार है, ठीक है। तो ये पामीर नोट और नामचा बरुआ को कहा जाता है syntaxial bands of Himalaya, syntaxial bands of Himalaya, Himalaya के सिंटेक्सियल घुमाव, मतलब जहाँ से उसका टेक्सोनोमी, जहाँ से उसका आकार बदल गया है। तो कैसे बदल गया है, दक्षिण की तरफ मुड़ गया है। ये जो इस तरफ जो रेंज चली गई है इसको साल्ट रेंज कहा जाता है पाकिस्तान में, और इसका ही फैलाव थोड़ा सुलेमान रेंज भी कहा जाता है। किंतु ये जो इधर की तरफ मुड़ गया है इसको क्या कहते हैं, आराकाम योमा, ये कहते हैं इधर जो घुमाव है इस, इस वाली श्रृंखला को। और इसी को इंडिया में क्या कहते हैं, पूर्वांचल। तो दोनों नाम से बोलते हैं, इंडिया वाले इसको पूर्वांचल कहते हैं, किंतु वर्ल्ड Geography में या म्यांमार पड़ेगा इधर बर्मा, वो कहते हैं आराकाम योमा।
तो ये इसका क्या है, आकार है, शेप है। तो अगर मैं आपसे पूछूं ये ऐसा शेप हो गया, ऐसा ऐसा, तो ये कॉन्वेक्स किस तरफ है? कॉन्वेक्स कॉन्केव समझते हैं ना, स्कूल में पढ़ा होगा। कॉन्वेक्स को क्या कहते हैं हिंदी में? उत्तक, उत्तल, हाँ हाँ, उत्तल और अवतल। तो उत्तल ये किस तरफ पड़ता है, इंडिया की तरफ या चाइना की तरफ? इंडिया की तरफ। तो it is convex towards India. इस तरफ क्या है, कॉन्वेक्स है। चाइना या तिब्बत की तरफ क्या है, कॉनकेव है। ये भी पूछ लिया जाता है कि कॉन्वेक्स हिमालय साउथ की तरफ है कि नॉर्थ की तरफ है, तो साउथ की तरफ है, दक्षिण की तरफ है। ठीक है। एक ये भी सवाल पूछा जाता है कि इंडिया और म्यांमार के बीच में बनाने वाली नेचुरल बाउंड्री कौन सी है, वो प्राकृतिक सीमा जो इंडिया नेचुरल पाकिस्तान के बीच में बनाती है, तो आराकाम योमा। ये पूछा जाता है अक्सर सवाल, तो याद रखेंगे। तो ये हिमालय के एक्सटेंट की बात हो गई, आकार की बात हो गई, लेंथ ब्रेड्थ की बात हो गई। इतना बड़ा आपका क्या है, हिमालय है। तो हम इसकी विशेषताएं पढ़ रहे हैं, कुछ इसके और फीचर्स हैं। क्या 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 फीचर हैं, अब एक बार एक एक करके आप लिखते जाइए। It is a young fold mountain, young fold mountain ये कैसा है, नवीन वलित पर्वत, ले बड़ा ही होगा, वलित पर्वत, ठीक है, नवीन वलित पर्वत, यंग फोल्ड माउंटेन। तो अब आप सोच रहे होंगे कि भैया वलित क्या होता है, फोल्ड माउंटेन क्या होता है। हम इसको पढ़ेंगे जियोमॉर्फोलॉजी में भी जाके। जो माउंटेन होते हैं, पर्वत जो होते हैं, उनको उनके बनने के अनुसार, मोड ऑफ देयर फॉर्मेशन, वो बने कैसे हैं। There are three type of mountain. क्या क्या होते हैं? एक को कहते हैं फोल्ड माउंटेन, वलित पर्वत। एक को कहते हैं हम फॉल्ट माउंटेन, गर्त पर्वत, या इसको ब्लॉक माउंटेन भी कहते हैं। तो हिंदी में भी ब्लॉक ही कहते हैं, ब्लॉक पर्वत। हम्म हाँ, ये तीन तरह के माउंटेन है on the basis of formation, बनने के तरीके के अनुसार। फोल्ड माउंटेन वलित पर्वत, फॉल्ट माउंटेन गर्त पर्वत, या फिर आप कहिए कि भ्रंश पर्वत भी कहते हैं। ठीक है, भ्रंश पर्वत बताते हैं। ठीक है, भ्रंश पर्वत या ब्लॉक पर्वत या गर्त पर्वत भी कहते हैं। और तीसरा है वोल्केनिक माउंटेन, ज्वालामुखी निर्मित पर्वत।
समझ में आई बात? तो बनने के अनुसार तीन तरह के। तो सबसे पहला फोल्ड माउंटेन। ये फोल्ड माउंटेन क्या होता है? ये एक प्रोसेस होता है जिसको कहते हैं फोल्डिंग, हिंदी में कहते हैं वलन। तो ये वलन क्रिया से बनता है। अब ये वलन क्रिया क्या है इसको समझिए। जैसे मान लीजिए ये पेन है, तो इस पेन की जो रिफिल है वो रिफिल को अगर मैं दोनों तरफ से ऐसे दबा दूं तो क्या हो गया, मुड़ गया कि नहीं? तो यही चीज कहलाती है वलन, फोल्डिंग, मोड़ आ जाना। तो ऐसा केवल इसके साथ नहीं होता है, ऐसा चट्टानों के साथ भी हो सकता है। विशेषकर ऐसी चट्टानें जो कैसी होती हैं, सॉफ्ट होती हैं, नरम होती हैं। ऐसी चट्टानें बेसिकली सेडिमेंट्री रॉक्स, अवसादी चट्टानें होती हैं। तो हम उनको चट्टानों में पढ़ेंगे क्या क्या तीन तरह की चट्टान होती है। बट अगर इस चट्टान को दोनों तरफ से ऐसे फोर्स लगा दिया जाए, कैसा फोर्स? कंप्रेसिव, कंप्रेसिव फोर्स लगा दिया जाए, ठीक है, दबाव बल लगा दिया जाए, तो ये इस फोर्स के लगने की वजह से इसके आकार में परिवर्तन आएगा। और ये कैसी शेप अख्तियार कर लेगी, कुछ इस प्रकार से ये अपने शेप में आ जाएगी, दोनों तरफ से अगर कंप्रेसिव फोर्स लगेगा तो, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस है इसको कहते हैं वलन, फोल्डिंग। तो क्या आपको नहीं लगता कि उठ गया ऊपर तो पहाड़ बन गया? कोई पहाड़ ऐसे भी बनता है कि वो ऐसे दबा दो चट्टान को, बीच में से ऊपर उठ जाए। इस प्रोसेस को कहते हैं फोल्डिंग। अलग अलग तरह के फोल्ड होते हैं, हम इसको अलग से पढ़ेंगे, बट अभी बस इतना ही जानो। विशेषकर सॉफ्ट रॉक्स के साथ ऐसा होता है, ठीक है। जो जैसे चौक है, चौक तो देखा होगा ना, लाइमस्टोन है, चूना पत्थर है, तो ये इनको अगर दबा दोगे तो आराम से मुड़ जाएंगे, तो इसलिए इसको मोड़दार पर्वत भी कहते हैं, ठीक है, फोल्डिंग। तो हिमालय कुछ ऐसा ही माउंटेन है। एंडीज, रोकीज, ये सभी इसके एग्जाम्पल हैं। एंडीज, रोकी, अल्प्स, ये सभी नवीन वलन, वलित पर्वत हैं। एटलस, तो यहाँ आपने पढ़ा ही है मैपिंग में कौन कहाँ कहाँ पड़ता है, तो ये सारे के सारे नवीन वलन पर्वत है। नवीन से यहाँ पर मतलब है कि जो यंग मतलब है कि नए, जो कब बने हैं, टर्शरी टाइम पीरियड में बने हैं, टर्शरी टाइम में, टर्शियरी टाइम में, ठीक है। अब हम जो हमारे पृथ्वी का इतिहास है, पृथ्वी को बहुत पुरानी मानते हैं, 4.5 बिलियन ईयर अगो, इतने करोड़ों वर्ष पूर्व बनी थी। तब से लेकर अब तक हमने पृथ्वी को कुछ समय काल में बांटा हुआ है। इसको कहते हैं जियोलॉजिकल टाइम क्लॉक।
ठीक है, आपकी एटलस में भी दी हुई है। एटलस में थोड़ा सा आगे जाके देखोगे तो आपको तब से लेकर के अब तक का, जैसे मान लो यहाँ पृथ्वी बनी 4.5 बिलियन ईयर अगो, तब से लेकर अब हम है 2021 में, तो इसको आपने समय में बांटा हुआ है, समय चक्र में बांटा हुआ है। तो जियोलॉजिकल टाइम क्लॉक इंडिया में ही मिलेगा, ठीक है। पहला ही मैप निकालो, ये रीजनल के बाद कहीं लिखा होगा जियोलॉजी ऑफ इंडिया, मिल गया? सेकंड मैप थोड़ा पीछे चलो, एक दो पेज पीछे। हाँ ये देखो, ये जो दिख रही है इसको कहते हैं जियोलॉजिकल टाइम क्लॉक। तो तब से लेकर अब तक इसको समय में बांटा हुआ है। इयोन, एरा, ईपोक जैसे होता है ना कि दिन दिन में घंटे, घंटे में मिनट, मिनट में सेकंड, ऐसे बड़ा जो होता है उसको कहते हैं इयोन। फिर उसको उसके छोटी जो यूनिट होती है उसको कहा जाता है ईपोक, ठीक है। और उससे छोटी जो यूनिट होती है उसको कहते हैं एरा। इनमें ऐसे डिवाइड किया जाता है। नहीं, एरा बड़ा है, ईपोक छोटा है, पहले एरा आता है फिर ईपोक आता है। तो ये आप इसमें देख रहे हैं ऐसे ऐसे डिवाइड किया हुआ है। तो आर्कियन लिखा हुआ है ना ये नीचे, यहाँ देखो, तो हमने ट्रांस हिमालय में पढ़ा था आर्कियन चट्टाने जो सबसे पुरानी है, इस समय बनी थी जो चट्टाने, तो ट्रांस हिमालय में ये पाई जाती है। किंतु यहाँ पर ये लिखा है टर्शरी, लिखा है कि नहीं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, क्वाटरनरी। तो ये जो नया समय है अभी वाला, ये वाली चट्टानों में अगर वलन हुआ है तो उसे कहेंगे नवीन वलित पर्वत। इससे पहले कहीं भी हुआ हो पूरी हिस्ट्री में तो ये कहलाता है ओल्ड फोल्ड माउंटेन, ठीक है। नहीं सारी नहीं, ज्यादातर ट्रांस हिमालय में बहुत ज्यादातर चट्टाने आर्कियन चट्टाने पाई जाती हैं, किंतु हिमालय के अंदर सारी कैसी हैं, टर्शरी समय की हैं। तो इसको कहते हैं नवीन वलन पर्वत। अगर मैं समय आपको बताऊं तो आप ऐसा कह सकते हैं 75 मिलियन ईयर अगो से लेकर प्रेजेंट टाइम तक ये आपके समय में जो पर्वत बने हैं वो नवीन वलित पर्वत हैं। किंतु इससे पहले आपके कभी भी बने हो तो वो कैसे हैं आपके ओल्ड फोल्ड माउंटेन, ठीक है। एक और नया शब्द बोला जा रहा है ओल्ड फोल्ड माउंटेन, प्राचीन वलित पर्वत जो पिचहत्तर मिलियन ईयर अगो से पहले बने हैं। तो इसको उदाहरण मुझे बता सकते हो कुछ? अरावली, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, ये पढ़ा था कहाँ है? हाँ, डिवाइडिंग रेंज, ये एग्जाम्पल है। यूराल कहाँ पर है? रशिया में, ठीक है, रशिया में। ये ये प्राचीन वलित पर्वत के उदाहरण है।
हाँ फोल्डिंग अलग से पढ़ेंगे, कोई चिंता की बात नहीं है। अगर आप नहीं लिख पा रहे तो कुछ नहीं, हम इनको सबको डिटेल में पढ़ेंगे जियोमॉर्फोलॉजी में, पर लिख पा रहे हैं तो साथ साथ ठीक है, ठीक है। हाँ तो हम केवल बातों को समझ रहे हैं कि ये होता क्या है वलन। तो हिमालय कुछ ऐसा पर्वत है जो इस क्रिया से बनता है। अब है एक ब्लॉक माउंटेन या फोल्ड माउंटेन। ये कैसा माउंटेन है? ये कुछ इस तरह का माउंटेन है। मान लो इसके उल्टी क्रिया हो जाए, रि, रिपीट प्रोसेस हो जाए। कैसे? यही कोई चट्टान है और इसके अपोजिट में फोर्स लग जाए, ठीक है। वहां तो कैसा था कंप्रेसिव फोर्स, यहां पर कैसा है रिपल्सिव फोर्स, उल्टा लग रहा है, लग सकता है क्योंकि पृथ्वी के अंदर मान लीजिए ये पृथ्वी है, ये ये एक आपकी प्लेट है, दूसरी प्लेट है, ये प्लेट इधर चल रही है, इधर चल रही है, तो बीच में अगर कोई चट्टान है तो उसके ऊपर लग गया कि नहीं लग गया? ऐसे लग जाते हैं। तो इन फोर्सेस को भी हम पढ़ेंगे डिटेल में, तो अलग अलग ऐसे फोर्सेस लग जाते हैं। तो पृथ्वी के अंदर अगर कंप्रेसिव लग रहे हैं तो वलन होगा, किंतु अगर ऐसे लग रहे हैं अपोजिट में रिपल्सिव में तो क्या होगा? अब बताओ इसमें क्या होगा? बीच में आएगा स्ट्रेस, स्ट्रेन, तनाव। फिजिक्स में पढ़ा होगा आप लोगों ने जो इलेवन ट्वेल्थ तक पढ़े हैं उसने, नहीं तो कोई बात नहीं। एक सिंपल होता है खिंचाव, स्ट्रेस, स्ट्रेन, और स्ट्रेस सबसे पहला होता है खिंचाव, स्ट्रेन ज्यादा खिंचाव। अगर और खिंचाव हो जाता है तो उसको कहा जाता है फ्रैक्चर। हाथ में फ्रैक्चर हो जाता है, कहीं हड्डियों में हो जाता है, तो फ्रैक्चर का क्या मतलब है? टूटी गई हड्डी, टूटी गई कि केवल दरार आ गई? दरार आ गई है, फ्रैक्चर। और अगर इस फ्रैक्चर से भी बात आगे बढ़ गई तो उसको कहते हैं फॉल्ट, टूट गई है, ठीक है। तो ये कुछ इसके साथ ऐसा ही होगा, बीच वाले हिस्से में खिंचाव आएगा, खिंचाव, तनाव, फिर फ्रैक्चर, ठीक है, और फिर उसके बाद फॉल्ट, टूट ही जाएगी। तो इसका भी कुछ रिफॉर्मेशन हो जाएगा, या इसका भी कुछ आपका ये कि नया कुछ रूप सामने आ जाएगा। कैसा? ऐसा, यहाँ से टूट गई किस खिंचाव की वजह से, और टूटने के बाद नीचे धंस गई, क्योंकि नीचे क्या है? एस्थेनोस्फीयर, पानी जैसा है, उसमें जा सकते हैं नीचे, तो वो नीचे चली गई। तो क्या आपको यहाँ खड़े हुए तो नहीं लग रहा दोनों तरफ क्या है, ऊंचे माउंटेन बन गए, ठीक है। तो इसको कहा जाता है, ये जो दोनों तरफ बन गए हैं इन्हीं को क्या कहते हैं? ब्लॉक माउंटेन, फोल्ड माउंटेन, भ्रंश पर्वत, ठीक है। और ये जो बीच में यहाँ कोई खड़ा है तो उसको क्या ये घाटी नजर नहीं आएगी? इस घाटी को कहा जाता है रिफ्ट वैली।
भ्रंश घाटी। तो ये नेसेसरी है, अगर भ्रंश घाटी होगी तो उसके दोनों तरफ क्या पाए जाएंगे? चट्टान तो सब कुछ ही है, ये भी चट्टान है, फोल्ड फोल्ट माउंटेन, ठीक है, ये ऐसे ब्लॉक पर्वत पाए ही जाएंगे अगर बीच में भ्रंश घाटी है तो, ठीक है। एक ये प्रोसेस है, इसको कहते हैं फॉल्टिंग, भ्रंशन। तो एक वलन है, एक भ्रंशन क्रिया है, इससे भी बनते हैं। जैसे मैं आपको अगर एग्जांपल दूं तो एक घाटी है इंडिया में, नर्मदा रिफ्ट वैली, नर्मदा भ्रंश घाटी। तो अगर ये घाटी है भ्रंश घाटी, तो इसके दोनों तरफ क्या मिलने चाहिए? फोल्ड नहीं, फॉल्ट माउंटेन, भ्रंश पर्वत। तो कौन सा इसके उत्तर में पड़ता है नर्मदा के, कौन सा दक्षिण में?
नर्मदा
मैप में देखो, एटलस इसीलिए लेके बैठे हो कि बार बार देखना पड़ता है।
विंध्याचल
यहां पर पड़ती है आपकी नर्मदा की नदी, वो नर्मदा नदी इसी घाटी में बह रही है।
सतपुड़ा
तो ये नर्मदा रिफ्ट वैली है, इसके उत्तर में एक पर्वत श्रृंखला है, एक दक्षिण में है। बहुत पूछा जाता है अक्सर सवाल। जो नॉर्थ में है उसका नाम है विंध्यान और साउथ में है उसका नाम है सतपुड़ा रेंज। पहले पहले मैप में देखो, फिजिकल मैप में, हाँ, इसी में देखो, ये दिख रहा है, ये नर्मदा नदी दिख रही है, तो इसके ऊपर में क्या है, विंध्यान सतपुड़ा दिख रहा है। तो ये होगा ही होगा। नर्मदा देखो एमपी से निकलती है, फिर वो कहाँ जाती है? महाराष्ट्र में नहीं, गुजरात में, गुजरात में चले जाती है, उधर गिर जाती है। हम उसको रिवर सिस्टम में पढ़ेंगे, समझ गए इतना? ऐसे और भी उदाहरण है, जैसे आपका एक उदाहरण पड़ता है यूरोप में, रोन रिफ्ट वैली, जिसमें रोन नदी बहती है। ग्रेट रिफ्ट वैली नहीं है, बैरियर रीफ, वो अलग चीज है, वो कोरल है, वो कोरल है, ठीक है, वो अलग चीज है। तो ये है आपकी रिफ्ट वैली। आपने अफ्रीका में पढ़ी थी ग्रेट रिफ्ट वैली, ऑस्ट्रेलिया में नहीं, अफ्रीका में। निकालो अफ्रीका का मैप, ठीक है, निकालिए जल्दी निकालिए। ये देखिए रिफ्ट वैली दिख रही है, इसमें पढ़ी थी आपने, और ईस्ट रिफ्ट वैली। तो क्या इसके दोनों तरफ माउंटेन नहीं दिख रहे हैं? ब्राउन कलर दिख रहा होगा, मिथुंगा माउंटेन, मिचुंगा माउंटेन ढूंढ सकते हैं?
लिखा हुआ है ना मिथुंगा मिचुंगा, ये लिखे हुए मिथुंगा मिचुंगा, तो रिफ्ट वैली के दोनों तरफ नहीं है क्या? तो ये भ्रंश पर्वत है, ब्लॉक माउंटेन है, ब्लॉक पर्वत है, ये मिलेंगे ही मिलेंगे जब रिफ्ट वैली बनेगी तो। तो इस क्रिया को कहते हैं हम लोग भ्रंशन या फॉल्टिंग। और तीसरा है वोल्केनो, ज्वालामुखी। मान लो ये पृथ्वी है, नीचे से ज्वालामुखी फटे तो ज्वालामुखी जब जम जाता है तो वो ऐसे कोनिकल शेप में बन जमता है, ऐसे कोन नुमा, शंकु नुमा आकार में। तो ये जो पर्वत बन गया है क्या बन गया? वोल्केनिक माउंटेन। ठीक है, एग्जाम्पल आप बताइए, आपके दक्षिण हरियाणा में पड़ता है एक, दक्षिण हरियाणा में कौन सा जिला पड़ेगा? महेंद्रगढ़, नारनौल, अरावली की श्रृंखलाएं वहां से जाती हैं, पर वहां पर एक डेड वोल्केनो है, मृत ज्वालामुखी का उदाहरण है, जो हरियाणा की सबसे ऊंची चोटी भी है।
दक्षिण में ढोसी की पहाड़ी। बहरोड। बहरोड की पहाड़ियाँ।
हाईएस्ट पीक क्या हरियाणा की?
बता देंगे। अरे यार नाम तो नहीं याद। बहरोड की पहाड़ियाँ थी।
मोरनी हिल्स है, मुर, मोरनी हिल्स में कुरु, साउथ हरियाणा की बताइए, दक्षिणी हरियाणा की सबसे ऊंची चोटी ढोसी। तो ढोसी जो है वो मृत ज्वालामुखी है।
ढोसी।
ऐसे ही और भी उदाहरण है, सारामती नागालैंड के अंदर, वो भी एक वोल्केनिक माउंटेन है।
ओ ये
हाँ नीचे नहीं नहीं नहीं, वो उसको हम पढ़ेंगे प्लेट टेक्टोनिक्स में। नीचे देखो, अगर लावा है नीचे होता है तो उसको मैग्मा कहते हैं, बाहर आ जाता है तो लावा।
फिर बताएँ।
मैग्मा का अगर नीचे स्रोत है, सोर्स कंटिन्यूस है तो वो निकलेगा, निकलता रहेगा, तो ये बन जाएगा सक्रिय ज्वाला। बात सुनो, नीचे अगर किसी भी कारण से मैग्मा बन ही रहा है तो वो निकलेगा, तो मैग्मा जब भी बन जाता है वो हल्का हो जाता है, हल्की चीज ऊपर उठेगी, वो बाहर आएगा ही आएगा। ठीक है, तो इसको बोलते हैं एक्टिव वोल्केनो, सक्रिय ज्वालामुखी। बट कभी कभी क्या होता है, नीचे मैग्मा बनना बंद हो गया क्योंकि नीचे की चीजें बदल गई, एस्थेनोस्फीयर में बदलाव आ गए, चेंजेस आ गए, तो उस बदलाव के कारण अब मैग्मा बंद हो गया बनना, पर पहले जो निकला था वो तो माउंटेन बना गया, वो डेड वोल्केनो हो गया, मृत ज्वालामुखी। अब पूछो, आप क्या पूछ रहे हो? हम्म हम्म हाँ हीट होती है, हाँ ठीक है। नहीं अभी आप प्लेट को मत जोड़ो इसमें, क्योंकि प्लेट बनती रहेंगी नीचे की क्या होगा, जब तक आप प्लेट टेक्टोनिक्स नहीं पढ़ेंगे तो समझ नहीं आएगा। ठीक है, तो अभी मैं उस चीज को इंटरमिक्स यहाँ नहीं कर सकता हूँ कि भाई मैग्मा कैसे बनता है। बस सिर्फ इतना ही समझो कि पानी की बाल्टी के अंदर हवा का बुलबुला क्या नीचे रह सकता है? नहीं। क्यों? आर्किमिडीज सिद्धांत है, हल्की चीज ऊपर आएगी ही आएगी। तो ऐसे ही होता है, मैग्मा का मतलब यह है कि पृथ्वी के अंदर anything which is in the molten state inside the earth, कोई भी चीज पृथ्वी के अंदर अगर तरल अवस्था में है तो वो मैग्मा कहलाती है। और जो हल्का हो गया है मैग्मा क्योंकि तरल अवस्था में है तो ये ऊपर आएगा, ऊपर आएगा तो ये ज्वालामुखी होता है, ये होता है वोल्केनिक एक्टिविटी। अब ये नीचे कैसे बनता है, इसके कई कारण हैं।
एक नहीं, दो नहीं, कई कारण हैं। एक कारण यह है कि ऊपर की प्लेट नीचे धस जाए, क्योंकि नीचे तापमान भी बढ़ता है। दूसरा कारण है नीचे कोर होता है, ये पिघला होता है, इससे कोई पदार्थ निकल के बाहर आ जाए तो वो भी मैग्मा बना देता है, हॉटस्पॉट कहते हैं उसको। और भी कारण हो सकते हैं, पानी नीचे चला जाए तो पानी नीचे चला जाएगा तो गर्मी के कारण पानी भाप बन जाएगा, भाप के अंदर ज्यादा गर्मी होती, भाप के अंदर आग की तुलना में ज्यादा हीट होती है, लेटेंट हीट, तो वो अगर भाप नीचे बन गई तो चट्टानों को पिघाल देगी, तो मैग्मा बन जाएगा। तो एक नहीं कई कारण हो सकते हैं, ठीक है, सभी प्लेट टेक्टोनिक्स में पढ़ेंगे। तो अभी सिर्फ इतना जानो कि भाई कुछ होता है मैग्मा जो बाहर आकर के जम गया तो एक माउंटेन बन जाता है। तो हमारा हिमालय कैसा माउंटेन है? जो वलन से बना है, यंग फोल्ड माउंटेन है, ठीक है। तो इसकी पहली विशेषता। दूसरी विशेषता हिमालय की, हम्म एक ही है। दूसरी विशेषता हिमालय की, जो हिमालय है वो कैसी चट्टानों से बना है? Sedimentary rocks. Sedimentary rocks, sedimentary rocks का मतलब होता है अवसादी चट्टाने, अवसादी चट्टानों से बना है। तो चट्टाने भी तीन तरह की होती हैं on basis of their formation, बनने के आधार पर। कौन कौन सी? इग्नियस, सेडिमेंट्री, मेटामॉर्फिक। हिंदी में कहते हैं आग्नेय चट्टाने, अवसादी चट्टाने, और तीसरी होती है कालांतरित चट्टाने या रूपांतरित चट्टाने। ठीक है, लिखूं क्या यहाँ पर या लिख लोगे? रॉक्स जो हैं, चट्टाने तीन तरह की होती हैं। तो हिंदी में कहते हैं आग्नेय चट्टाने, सेडिमेंट्री, तो आपके सामने लिखा ही अवसादी, तीसरी होती है मेटामॉर्फिक, कालांतरित चट्टाने या रूपांतरित चट्टाने, जिनका रूपांतरण हो जाए। तो पढ़ेंगे डिटेल में कैसी होती है सेडिमेंट्री रॉक्स। बस अभी इतना जानिए कि ऐसी चट्टान होती है जो सेडिमेंट्स के ऐसे लेयर बाय लेयर जमने से बनती है। सेडिमेंट्स मतलब अवसाद, तो अवसादों के परत दर परत जमाव से बनती है, तो बहुत हल्की होती है। उदाहरण अगर सेडिमेंट्री रॉक का दिया जाए तो दो एग्जाम्पल, लाइमस्टोन चूना पत्थर, सैंडस्टोन बालू पत्थर, रेड सैंडस्टोन लाल बालू पत्थर जिसे लाल किला बना है। ये सभी इस सेडिमेंट्री चौक तो देखा होगा सभी ने, तो चौक होता है वो कैल्शियम कार्बोनेट होता है जो आपके लाइमस्टोन से बनता है। तो ये सभी हैं, देखो चौक टूट भी जाता है आसानी से, है ना। तो ये है आपकी अवसादी चट्टाने, इनमें परत दर परत जमाव होता है। तो ये जो हमारा हिमालय जो बना है इन्हीं चट्टानों के वलन से बना है, घुमाव से बना है। और ये चट्टानें पहले कहाँ पाई जाती थी? इसी स्थान पर एक समुद्र होता था, उसका नाम था तेथिस सी।
तैतीस सागर। तो इसको डिटेल में तो पढ़ेंगे प्लेट टेक्टोनिक्स में इसके फॉर्मेशन, बट उस तैतीस सी के अंदर पर जैसे हमारी गंगा है, इधर से आ रही गंगा नदी, ये अपने साथ क्या ले जाती है? मट्टी ले जा रही है, सेडिमेंट ले जा रही है। सेडिमेंट का क्या कर रही है, कहाँ गिरा रही है जाके? समुद्र में। तो समुद्र में अगर नीचे जाके देखेंगे बे ऑफ बंगाल में, तो ऐसे एक परत जम गई मट्टी की, और हजारों, दो हजार, पचास हजार साल बाद धीरे धीरे और परत जमाई, और परत जमाई। तो समय के साथ क्या हो रहा है, in course of time sediments are deposited layer by layer in the Bay of Bengal and sedimentary rocks are forming. तो किसी जमाने के अंदर 220 मिलियन वर्ष पूर्व ये आपका इंडिया इधर था, यूरेशिया इधर था, यूरोप और एशिया, बीच में जो सागर था इसका क्या नाम था? तेथिस सी। तो केवल इतना ट्रायंगुलर जो इंडिया है नीचे वाला, जो भी आप मैप में देखते हैं, पेनिनसुलर इंडिया, प्रायद्वीप भारत, यही हिस्सा था। उत्तरी भारत नहीं था, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, यूपी कुछ नहीं था। 220 वर्ष पूर्व, मिलियन ईयर्स अगो, 220 नहीं, 220 मिलियन वर्ष पूर्व ये ही हिस्सा था, बीच में ये पानी था और तैतीस सी। तो इधर से जो नदियां आती थी, उधर से जो नदियां आती थी, वो क्या कर दी थी, इस तैतीस सागर को ऐसे अवसादी चट्टानों से भर दिया गया है। और ये इधर बढ़ रहा है, ये प्लेट इधर बढ़ रही है, तो दोनों के दबाव के जैसे बीच में क्या हो गया, फोल्डिंग, वलन होगा कि नहीं होगा? तो ये जो अवसादी चट्टाने हैं इनका वलन हो गया और ये परत दर परत ही ऊपर उठ गई और क्या बन गया, हिमालय की अलग अलग श्रृंखलाएं। एक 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 परत ऊपर उठी तो एक श्रृंखला, दूसरी उठी तो दूसरी श्रृंखला। तो इसलिए देख रहे हैं ग्रेट हिमालय, मिडिल हिमालय, शिवालिक। तो ये इसके बनने का प्रोसेस है, तैतीस सी के वलन से बना। ठीक है, और चलें आगे। एक और विशेषता है, जो फोल्ड माउंटेन होते हैं उनकी ये विशेषता होती है, कैरेक्टरिस्टिक होती है। कैसे होते हैं? कुछ इस प्रकार के होते हैं, ऐसे होते हैं। क्या मतलब है? स्लोप, जो उनका ढाल है वो कैसा होता है, एक तरफ वो तीव्र ढाल के होते हैं, एक तरफ उनकी जो ढाल होती है वो कैसी होती है, जेंटल होती है, साधारण ढाल होती है। तो हिमालय भी ऐसा है। तो ये अगर हिमालय है तो हिमालय किधर, साउथ में। हिमालय के इधर साउथ में क्या है, इंडिया है, नॉर्थ में क्या है, तिब्बत या चीन है। तो भारत की तरफ वो ऐसे तीव्र है, स्टीप है उसका ग्रेडियंट। स्लोप मतलब ग्रेडियंट भी होता है, किंतु इधर तिब्बत की तरफ क्या है, वो उसकी ढाल बहुत साधारण है, स्टीप नहीं है। इसलिए चाइना वाले तो दौड़ते हुए तोप लेके आ जाते हैं ऊपर तक, हम नहीं चढ़ सकते। हमें या तो दर्रे चाहिए, दर्रों में से घुसेंगे, या फिर हमारे पास यहाँ से मिसाइलें हों कि ऊपर तक ऐसे फेंक दें। तो इसलिए जो चाइना है वो तोप बनाता है, टैंक बनाता है ज़्यादा, इंडिया क्या बनाता है, मिसाइल्स पे ज़्यादा जोर देता है। ठीक है, तो हमारे लिए एक स्ट्रेटेजिक डिसएडवांटेज भी है।
ठीक है, तो ये हिमालय की क्या है, कुछ विशेषताएं हैं। अब हिमालय को फिर से फर्दर रेंजेस में डिवाइड किया हुआ है। क्या क्या? ग्रेट हिमालय सबसे पहले, जिसको हम क्या कहते हैं, हिमाद्री। ये पढ़, ये लिखा था ना हमने, इसको हिमाद्री भी कहते हैं, विशाल हिमालय, अपर हिमालय भी कहते हैं, अपर भी कहते हैं, बीच में हिमाचल जिसको क्या कहते हैं, मिडिल और लिटिल भी कहते हैं, लघु या फिर मध्य ये भी कहा जाता है, लघु हिमालय या मध्य हिमालय। और तीसरी क्या है आपकी, शिवालिक। अब इसको पढ़ते हैं, इसको सब हिमालय, उप हिमालय भी कहा जाता है। ठीक है, सबसे पहले ग्रेट हिमालय जिसको हिमाद्री कहते हैं, तो आपको मैप में दिख ही रहा होगा कहाँ से कहाँ तक है। देखो मैप में कहाँ से कहाँ तक है। ये हमारा जो विशाल हिमालय है, ग्रेट हिमालय है, वो कहाँ से शुरू होता है? यहाँ पर एक आपको पीक दिख रही है जिसका नाम है नंगा पर्वत। ठीक है, मैप में थोड़ा दिखाया हुआ है, नंगा पर्वत से स्टार्ट होता है और ये कहाँ तक जाता है, अरुणाचल में नामचा बरवा तक। तो नंगा पर्वत से नामचा बरवा, तो नंगा पर्वत एक चोटी है जो कहाँ पड़ती है, जम्मू कश्मीर में। नामचा बरवा भी एक चोटी है जो कहाँ पड़ती है, अरुणाचल प्रदेश में। नामचा बरवा नाम का दर्रा भी है वहां पर, चोटी भी है। तो ये कितने राज्यों में से पास होगा, ये यूपीएससी ने सवाल पूछ लिया था एक बार कि पश्चिमी घाट कितने राज्यों में से गुजरेगा। तो अगर आप देखो इंडिया में तो कहाँ कहाँ जाएगा, जम्मू कश्मीर, लद्दाख थोड़ा, थोड़ा बहुत जाएगा, उसके बाद हिमाचल, उत्तराखंड, नेपाल, ठीक है कोई बात नहीं, सिक्किम, सिक्किम के बाद
असम।
अरुणाचल, असम में नहीं रहेगा, अरुणाचल, हाँ छह राज्यों से गुजर रहा है। तो ये जो ग्रेट हिमालय है इसकी कुछ विशेषताएं हैं। क्या क्या? इसके ऊपर कुछ चोटियां पाई जाती हैं, पीक्स, चोटियां। दो तो आपके सामने लिखी हैं, नंगा पर्वत और नामचा पर्वत, ठीक है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट पीक इसके अंदर पड़ती है, कामेट। ये सभी 8000 से ऊंचाई से ऊपर की हैं, 8 किलोमीटर से ऊंची हैं। कामेट, नंदा देवी, कंचनजंगा, ठीक है, इसके अलावा और भी मिलती हैं, जैसे धौलागिरी, अन्नपूर्णा, नो नहीं, ये जो आप बंदरपुंछ बोल रहे हैं वो अलग रेंज है वो तो, ठीक है। अन्नपूर्णा, धौली और भी हैं जैसे माउंट एवरेस्ट, ये सभी इसके अंदर पड़ने वाली फेमस पीक है। तो जो आपकी कामेट और नंदा देवी है ये कौन से राज्य में है? देखो मैप में, उत्तराखंड, कंचनजंगा सिक्किम में, second highest peak of India, Bharat की दूसरी सबसे ऊंची चोटी। सबसे ऊंची कौन सी थी? केटू। कौन सी रेंज में थी?
काराकोरम।
काराकोरम में, ठीक है, स्पेसिफिक याद रखो। ये सवाल आते हैं, आप पूछ रहे थे कैसे क्वेश्चन आते हैं, ऐसे क्वेश्चन आएगा, सुमेलित कीजिए, एक तरफ चोटियां दे देंगे, एक तरफ श्रृंखला दे देंगे, तो देखेंगे केटू और लिखेंगे कंचनजंगा, लिख देंगे नंदा देवी, लिख देंगे सारामती, सामने श्रृंखलाएं होंगी। ऐसे ही ग्लेशियर को लेकर भी आती हैं, ग्लेशियर दे देते हैं, सामने श्रृंखला दे देते हैं। दर्रों को लेकर भी आती हैं, नदियों को लेकर आती हैं। आपके सात से आठ सवाल इसी चैप्टर से आने वाले हैं फ्री के अंदर, ठीक है। धौलीगिरी, अन्नपूर्णा, माउंट एवरेस्ट ये कहाँ पड़ती हैं? नेपाल के अंदर। देखोगे तो मिल जाएंगी, पर माउंट एवरेस्ट को आप याद रखेंगे। नेपाल में ये क्या है? विश्व की सबसे ऊंची चोटी, आठ हजार आठ सौ अड़तालीस मीटर। अब बढ़ गई बता रहे हैं, ठीक है, पर हम अभी तो ऑफिशियल डेटा का इंतजार करेंगे। कोई मीडिया चैनल वाला बोल दे तो उससे मतलब नहीं है, वो मीडिया वाला ही चला रहा था। हाँ हाँ ठीक है, एक जियोलॉजिकल सर्वे होता है ऑर्गेनाइजेशन, हमारा वाला जब मानेगा तब मानेंगे। देखिए अब इन चोटियों को देखते हैं कहाँ कहाँ है। ये तो दिख रहा है नंगा पर्वत, तो यहाँ उत्तराखंड में आते हैं तो यहाँ पर एक है, यहाँ पर एक है, क्या है इधर पहले वेस्ट की तरफ कौन सी है? कामेट, फिर है नंदा देवी, फिर ऐसे चल रहे हैं तो यहाँ पर है माउंट एवरेस्ट, ठीक है, वो वो छोड़ दो, वो पूछेंगे नहीं, लिखने के लिए बता दिया। यहाँ पर है आपकी कंचनजंगा, ठीक है। अब सवाल ये पूछा जाता है, लिखिए क्वेश्चन, निम्नलिखित चोटियों को पश्चिम से पूर्व की ओर लगाएं। Arrange the following peaks from west to east. Arrange the following peaks from west to east.
वेस्ट टू ईस्ट, निम्नलिखित चोटियों को पश्चिम से पूर्व की ओर लगाएँ। हाँ तो नंबर एक माउंट एवरेस्ट, नंबर दो, थोड़ा जल्दी लिखा करो, नंबर एक माउंट एवरेस्ट, नंबर दो कंचनजंगा, क्योंकि मेंस में बहुत कम टाइम रहता है, तेज लिखने की आदत डाली अभी से, ठीक है। माउंट एवरेस्ट, नंबर दो कंचनजंगा, नंबर तीन कामेट, नंद, नंबर चार नंदा देवी, नंबर पांच नंगा पर्वत। हाँ लगाओ इनको। सबसे पश्चिम में कौन सी है? नंगा पर्वत, फिर कामेट, फिर नंदा देवी, फिर माउंट एवरेस्ट, फिर कंचन। देख रहे हैं इस मैप में सबसे पश्चिम में है नंगा पर्वत, फिर कामेट, फिर नंदा देवी, फिर माउंट एवरेस्ट, फिर कंचन। सवाल अक्सर रिपीटेडली पूछा जाता है, ठीक है, हो जाएगा ये। अब यहां से मुझे एक बात और बता दो, ऊंची चोटी जो सबसे ऊंची चोटी है वो पश्चिम में पूर्व में है, वेस्ट या ईस्ट? ईस्ट की तरफ है, इधर है। ऐसे कंचनजंगा भी ईस्ट में, दोनों इधर, ये हिमालय का ये हिस्सा सबसे ऊंचा है। तो हम अगर तुलनात्मक ढंग से कहें तो क्या यूं कह दें कि हिमालय पूर्व की तरफ ज्यादा ऊंचा है पश्चिम की तुलना में? ये सत्य कथन है, बिल्कुल सत्य बात, ठीक है। तो ये इसके अंदर कुछ पीक्स पड़ती हैं, पीक्स के अलावा इसके अंदर कुछ ग्लेशियर्स पड़ते हैं। ग्लेशियर को हिंदी में भी ग्लेशियर कहते हैं, हिमखंड होते हैं वैसे, पर ग्लेशियर ही लिखेंगे आप। क्या क्या लिख लिया आपने ना, सारे लिख लिए? हाँ चलिए, क्या क्या ग्लेशियर इसके अंदर पड़ते हैं, देखो कुछ फेमस ग्लेशियर पड़ते हैं। एक ग्लेशियर का नाम है बंदरपुंज, ठीक है। एक ग्लेशियर का नाम है गंगोत्री, ठीक है, हैं क्या बोल रहे हैं? ठीक है वो छोड़ो। एक ग्लेशियर इसके अंदर पड़ता है जेमू, जो इंपॉर्टेंट है मैं वो बता रहा हूँ, जेमू, जे डी एम यू। ऐसे तो पिंडर भी है, बहुत से ग्लेशियर हैं, वो सब छोड़ो, वो नहीं, हम इंपॉर्टेंट की बात कर रहे हैं। गंगोत्री, जेमू। अच्छा इसके अलावा एक होगा मिलाम, जेमू मिलेगा सिक्किम में, देखोगे तो मिल जाएगा, सिक्किम यहाँ नहीं है, नॉर्थ ईस्ट वाले मैप में देखेंगे। मिलाम, बंदरपुंछ, गंगोत्री, ये तीनों किसमें है? उत्तराखंड में।
और जेमू सिक्किम में। ठीक है, ये भी ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। बंदरपुंछ, ये जो ग्लेशियर है, ग्लेशियर के पिघलने से क्या बनती है? नदी। जी, ये बंदरपुंछ जो ग्लेशियर है इसको यमुनोत्री भी कहा जाता है। इसका मतलब यहाँ से क्या निकलती है? यमुना नदी निकलती है बंदरपुंछ से। तो ये सवाल इंपॉर्टेंट है, नदियों के उद्गम स्थानों को अक्सर सुमेलित करने के लिए सवाल आता है, मैचिंग में क्वेश्चन आता ही आता है। मैं जो बता रहा हूँ क्वेश्चन वही आएंगे, एग्जैक्ट वो नहीं, उसके इर्द गिर्द आएंगे। ठीक है, गंगोत्री यहां से क्या निकलती है ये तो पता होना चाहिए। गोमुख गंगोत्री से क्या निकलती है? देखो गंगा जो है वो पांच नदियों के संगम से बनती है, पंच प्रयाग कहते हैं उसको।
गंगा।
हम उसको पढ़ेंगे रिवर सिस्टम ऑफ इंडिया में जब अपवाह तंत्र पढ़ेंगे, बट अभी केवल इतना जानो वो पांच जो है अंत में जुड़ करके दो बड़ी नदी बन जाती है। एक को बोलते हैं अलकनंदा, एक को बोलते हैं भागीरथी। तो केवल अभी के लिए इतना समझो, दो नदियां मिलके बनती हैं, हालांकि पांच हैं, डिटेल में पढ़ेंगे, बट अभी जानो भागीरथी और अलकनंदा। तो इस गंगोत्री से भागीरथी निकलती है कि अलकनंदा निकलती? भागीरथी। कौन सी नदी निकलती है?
भागीरथी।
भागीरथी। तो ये याद रखेंगे गंगोत्री से। जेमू सिक्किम में है, यहां से कौन सी रिवर निकलती है? तीस्ता। एक फेमस नदी है जो ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरी है, सहायक नदी है तीस्ता, वो यहां से निकलती है जेमू से। ठीक है, तो इनको आप लोग याद रखेंगे। हो गया। <clears throat> अच्छा, इसके अलावा इसके अंदर ग्रेट हिमालय के अंदर कुछ पासेस पड़ते हैं, मतलब दर्रे पड़ते हैं। क्या क्या फेमस पास पड़ते हैं? एक जो प्रसिद्ध इसके अंदर दर्रा पड़ता है उसका नाम है बारा लाचा ला, बहुत फेमस दर्रा है। इसके अलावा शिप किला, ठीक है। इसके अलावा वैसे तो बहुत हैं, पर मैं आपको वही बता रहा हूँ जो आपके हाँ एच सी एस के हिसाब से हैं। ठीक है, नाथुला जिलिपला, ला है डोगरी भाषा में पास को कहते हैं दर्रे को। एक बोमडीला, हाँ जिलिपला दर्रा है बोमडी। हाँ हाँ, नंगा पर्वत से बताया ना आपको, नामचा बरवा याद रखेंगे। देखो जो बा हाँ राज्य याद रखने हैं, किस किस राज्य से गुजरती है, वो भी तो हमने देखा। बारालाचाला और शिपकिला ये दोनों कहाँ पड़ते हैं? राज्य भी याद रखने हैं, चोटी को राज्यों के साथ भी मैच करने पूछा जा सकता है। जैसे वही मैं आपसे पूछूं कि नंदा देवी कौन से स्टेट में पड़ती है? उत्तराखंड। नंगा पर्वत
Uttarakhand.
जम्मू कश्मीर, कंचनजंगा सिक्किम, तो ये नमचा बरवा अरुणाचल, तो ये स्टेट भी याद रखने हैं।
J and K.
बहुत सी चीजें याद रखने वाले। ये दर्रे याद रखने हैं कौन से राज्य में पड़ते हैं? हिमाचल में दोनों। नाथुला जिलिपला दोनों कहाँ है? सिक्किम में है, और बोमडिला अरुणाचल प्रदेश में है। ठीक है, तो जो बारालाचाला है वो कहाँ है, पड़ता है आपका? हिमाचल में। यहां पर पड़ता है कुछ इस जगह पर बारालाचाला। तो नीचे शहर है, शहर का नाम है मनाली, ठीक है, ऊपर शहर का नाम है लेह। तो मनाली और लेह को जोड़ने वाला दर्रा है बारालाचाला, ठीक है, याद रखेंगे। और इसी में बने रोहतांग टनल। इसके नीचे एक और दर्रा आता है यहाँ पर, उसको कहते हैं रोहतांग, किंतु वो मिडिल हिमालय में, ठीक है, उसको पढ़ेंगे अभी। पहले रोहतांग जाइए फिर बारालाचाला से जाइए, दोनों हिमाचल में है। तो ये बारालाचाला है। जो आप इधर देख रहे हैं, यहाँ पर एक दर्रा पड़ता है इंडिया चाइना बॉर्डर पर, इसका नाम है शिपकिला। और इस शिपकिला दर्रे से ही ये नदी अंदर आ रही है, नदी का नाम है सतलज। देखो ये तो दिखा रखी होगी रिवर, ये देख लो, इसी में देख लो चाहे, हाँ ये भी दिख रहा है ना, ये ये पॉलिटिकल में भी दिख रहा है। तो ये सतलुज जहाँ है, ये जो एंटर कर रही है, यहाँ पर निशान लगा के लिख लो शिपकिला। तो पूछा जाता है कि भाई कौन सा दर्रे से या किस स्थान से सतलुज नदी भारत में एंटर करती है, इंडिया में एंटर करती है, तो कौन से शिपकिला से। ठीक है, हो गया ना। अच्छा एक बार ट्रांसपोर्ट ऑफ इंडिया निकालो दोबारा, थोड़ा जल्दी करो अब चीजों को, क्योंकि मैप आपके हाथ में दस दिनों से है पिछले, आपका हाथ पड़ते ही वहीं पहुंच जाना चाहिए सीधा। हाँ रोड्स वाला। तो वहां पर अगर आप नेशनल हाईवे देखोगे तो अभी तो आप खुद ही बता रहे थे कि टनल बना दी, तो कौन सा नेशनल हाईवे है? नेशनल हाईवे देखो जो यहाँ ऊपर की तरफ जा रहा है, मनाली से लेह की तरफ ये जा रहा है, क्या नाम है इसका? नेशनल हाईवे 21, ये जाता है बारालाचाला रोहतांग से। जो इधर की तरफ मुड़ गया है, इधर शिपकिला की तरफ, ये कौन सा है?
नहीं ट्वेंटी टू। तो नेशनल हाईवे ट्वेंटी टू जा रहा है इधर चीन की तरफ, तिब्बत की तरफ। तो ये भी याद रखेंगे, ठीक है। बाकी हम ट्रांसपोर्ट ऑफ इंडिया परिवहन अलग से पढ़ने वाले हैं। तो ये तो दोनों हो गए आपके ये वाले इधर के इधर रहे। अब सिक्किम को अगर आप देखेंगे तो सिक्किम में अगर आप देखेंगे तो वहां पर आपके दो और दर्रे हैं। ये सिक्किम ऐसे, एक पास पड़ता है इधर, एक पास पड़ता है इधर, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो इधर पड़ता है इसका नाम है नाथुला, इधर जो पड़ता है इसका नाम है जिलिपला। तो इधर से ऐसे जाएंगे तो कौन से देश में चले जाएंगे? नेपाल में। तो इंडिया नेपाल को कनेक्ट करता है नाथुला। या इधर जाएंगे तो आगे तिब्बत की राजधानी भी आ जाएगी, लासा आ जाएगी कि नहीं? तो ये इसको याद रखेंगे, नाथुला किस किस को जोड़ता है, इंडिया या तिब्बत बोलिए, नेपाल तो खैर वैसे भी बहुत रास्ते हैं जाने के। तो मानसरोवर के यात्री जो जाते हैं इस नाथुला होके ही जाते हैं, इंडिया तिब्बत को जोड़ता है। और इस तरफ जाएंगे तो ये कौन सा देश आ गया? भूटान। तो इंडिया और भूटान को कौन सा जोड़ता है? जिलिपला। और ये थोड़ा सा इधर आने के बाद इधर अरुणाचल शुरू हो जाता है, तो यहाँ पर इधर है बोमडीला। तो बोमडीला भी किसको जोड़ता है? इंडिया और भूटान को। इस तरफ है, इधर बॉर्डर पर, ठीक है। अब सवाल क्या आता है, क्वेश्चन लिखिए, निम्नलिखित दर्रों को पूर्व से पश्चिम की ओर लगाएं। निम्नलिखित दर्रों को पूर्व से पश्चिम की ओर लगाएं। देखो, arrange the following passes from east to west. Number एक शिपकिला, नंबर दो बारालाचाला, नंबर तीन बोमडीला, नंबर चार जिलिपला, नंबर पांच नाथुला। नाथुला नहीं लिखा ना अभी? हाँ, नंबर पांच नाथुला। हाँ तो बताओ सबसे ईस्ट की तरफ कौन सा है? देखो ऐसा नहीं है कि ये रट्टे वाली चीज है, ये फैक्ट है।
बोमडिला।
फैक्ट जरूर है पर इसके पीछे कॉन्सेप्ट है। क्या कॉन्सेप्ट है कि आपको ये जब पता चल गया कौन किसको जोड़ता है तो आप अरेंज कर दोगे। तो सबसे ईस्ट में कौन सा है पूर्व में? बोमडीला, फिर जिलिपला, नाथुला, हाँ तो उससे पहले है शिपकिला, फिर आपका बारालाचाला। वेस्ट, सबसे वेस्टर्न मोस्ट है बारालाचाला, ठीक है।
देखो ना इस वाले मैप में दिख गया सबसे, ये इधर है बोमडिला, ये वाला बोमडिला है, निशान लगा है, ये जिलिपला है, ये नाथुला है, और उधर चले जाएंगे थोड़ा पीछे तो वो खैर रब कर दिया मैंने।
बोमडिला शिपकिला नाथुला जलिपला नाथुला।
इधर है आपका शिपकिला, इधर है बारालाचाला, ठीक है। तो ये हो गया आपका ग्रेट हिमालय के बारे में, विशाल हिमालय के बारे में, ठीक है। इससे ज्यादा कोई सवाल नहीं पूछेंगे। मिडिल हिमालय, हिमाचल भी जिसको कहते हैं, मध्य हिमालय या लेसर हिमालय, लघु हिमालय भी कहा जाता है, ठीक है। सबसे पहले इसकी एक जो विशेषता है वो क्या है, इस मिडिल हिमालय को नेपाल के अंदर महाभारत रेंज भी कहा जाता है। हाँ, ये बातें पूछी जाती हैं कि महाभारत रेंज निम्नलिखित में से किस श्रृंखला को नेपाल में कहते हैं, तो आपको तीन चार दे दी जाएंगी। तो जहां आपका मध्य हिमालय आ गया उसको कहा जाता है महाभारत रेंज इन नेपाल, महाभारत श्रृंखला। इसकी एक विशेषता क्या है, इसके अंदर एक विशेष प्रकार के फोल्ड मिलते हैं जिसको नेफे कहा जाता है। हाँ, नेफे एक फोल्ड का नाम है, एक वलन का नाम है नेफे। क्या होते हैं वो अलग बात है, हम बाद में पढ़ेंगे, ठीक है, फोल्डिंग जब पढ़ेंगे। अभी बस इतना ही जानिए, नेफे फोल्ड इसके अंदर मिलता है, बाकी पूरे हिमालय में और वो कहीं नहीं मिलता है, और दुनिया में बहुत कम जगह मिलता है, जैसे एंडीज और एल्प्स में ही मिलता है, बाकी और कहीं नहीं मिलता नेफे। तो एक विशेष प्रकार का फोल्ड है, वलन है, बहुत प्रकार के वलन होते हैं, तो उनमें से एक प्रकार का वलन है मिडिल हिमालय, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात, जो <clears throat> मिडिल हिमालय है ये फर्दर कई रेंजेस के अंदर डिवाइडेड है, इसके अंदर और कुछ श्रृंखलाएं पड़ती हैं। क्या क्या? एक का नाम है पीर पंजाल, एक का नाम है धौलाधार, एक का नाम है मसूरी, एक का नाम है नागटिब्बा। तो ये चार रेंजेस के अंदर इसको फिर से बांटा गया है। तो मसूरी जो है वहीं आप देख रहे होंगे कुमाऊं लिखा होगा शायद मैप में, ठीक है। खैर इसमें पूरे सब नहीं दिखा रखे हैं, कोई नहीं, आप उसको लिख लीजिए और अपनी एटलस में ढूंढिए, ठीक है। अब कहाँ कहाँ मिलेंगी ये, ये हिंदी में भी लिख लोगे ना, पीर पंजाल सब वही है नाम।
देखिए सारी आपको इस तरह भी मिलेंगी। यहाँ रेंज दिख रही होगी ये कैसे, ऐसे दिख रही है, ये इधर, ये है नंबर एक लिख देता हूं मैं इसको, पीर पंजाल। यहाँ एक रेंज दिख रही होगी ऐसे, नंबर दो लिख देता हूं, यह है धौलाधार। यहाँ पर एक और रेंज है, नंबर तीन लिख देता हूं मसूरी, इसको कुमाऊं लिखा हो गया तो चार नंबर, यहाँ पर थोड़ा आएंगे तो नागटिब्बा। ये चारों ऐसे हैं। कौन सी मिल गई? पीर पंजाल, धौलाधार, मसूर मिल गई। अंदर देखो, यहाँ नहीं, रीजनल मैप में देखो, अंदर बड़े वाले में, ये देखो, इनको भी दिखाओ, निशान लगा लो। ये क्या है? पीर पंजाल, धौलाधार, मसूरी, कुमाऊं नहीं है, तो कुमाऊं वही नागटिब्बा है, ये है कुमाऊं नागटिब्बा। मसूरी मिल गई। तो ये पहली बात, क्या आप ये याद रख पाएंगे कैसे नॉर्थ से साउथ है? सबसे नॉर्थ में कौन सी है चारों में से? पीर पंजाल, फिर धौलाधार, फिर मसूरी, फिर नागटिब्बा। और कुछ बातें याद रखनी है। Pir Panjal largest range of या longest range of middle Himalaya, middle Himalaya की सबसे लंबी श्रृंखला है पीर पंजाल, यही पूछ लेते हैं। फिर इसके बाद धौलाधार, फिर मसूरी, फिर नागटिब्बा। तो ये इनकी लंबाई के अनुसार भी ऐसे डिवाइड किया हुआ। ये भी आपको सीक्वेंस बनवा देते हैं। जो पीर पंजाल आपको श्रृंखला दिख रही है, पीर पंजाल रेंज, इस रेंज के अंदर एक बहुत फेमस पास पड़ता है, विश्व प्रसिद्ध पास। देखो क्या नाम है। हाँ पास तो दे ही नहीं रखे आपके एटलस में, तो वैसे बता दो। यहां से एक टनल है, जवाहर टनल। देखो यहाँ नीचे शहर है जम्मू, ऊपर है श्रीनगर। तो जम्मू और श्रीनगर को जोड़ने वाला दर्रा है। एक तो दर्रे का नाम ही है पीर पंजाल पास, पीर पंजाल दर्रा, ठीक है। किंतु एक और है, वो पूछा जाता है। पीर पंजाल तो सभी बता देंगे, पीर पंजाल में है, सभी बता देंगे। बनिहाल दर्रा, इसको याद रखना है। बनिहाल पास किस किस को जोड़ता है? जम्मू को श्रीनगर से, या नीचे है तो कौन सा, दिल्ली भी आ जाएगा। यूं भी कह सकते हैं कि दिल्ली को श्रीनगर से, और इसी दर्रे को अगर रोक दिया जाए तो श्रीनगर कट जाता है। और ये बर्फबारी होती है यहाँ पर, तो बर्फबारी तो सर्दी में दो तीन महीने के लिए श्रीनगर की घाटी आपसे कट जाती। तो श्रीनगर जहाँ लिखा है वही आपकी क्या है, कश्मीर की घाटी है। और इसके इधर आपके जो माउंटेन रेंज है उसका क्या नाम है, अभी तो पढ़े हो, काराकोरम तो ऊपर है, अभी इसके नॉर्थ में जो है ग्रेट हिमालय, ये ग्रेट नहीं है, ग्रेट हिमालय, नीचे पीर पंजाल, और बीच में ये जो रेड कलर में आपको पूरी दिखेगी ये क्या है? कश्मीर की घाटी। ये बिल्कुल डार्क जो मैंने कर दिया। तो ये सवाल पूछा जाता है, कश्मीर घाटी किन दो श्रृंखलाओं के बीच में है? और पीर पंजाल। ऐसे ही आपको ऑप्शन बना देते हैं, एक में लिखेंगे ग्रेट हिमालय पीर पंजाल, एक में लिखेंगे धौलाधार ग्रेट हिमालय, एक में लिखेंगे पीर पंजाल धौलाधार, एक में ऐसे ही लिख देंगे ग्रेट हिमालय और झांसकर। ठीक है, इसको किन दो के बीच में है? पीर पंजाल और ग्रेट हिमालय के बीच में, कश्मीर की घाटी। ठीक है, तो एक ही बनिहाल पास याद रखेंगे पीर पंजाल में। उसके बाद आते हैं धौलाधार पे। तो ये जो धौलाधार रेंज आप देख रहे हैं हिमाचल प्रदेश में, ये ब्रॉडेस्ट रेंज है, सबसे चौड़ी रेंज है मिडिल हिमालय की। और जो हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है वो इसी में पड़ती है। तो ये पूछ लेते हैं, हिमाचल की राजधानी जिसे पहाड़ों की रानी भी कहते हैं, है ना, क्वीन ऑफ हिल, वो किस रेंज में पड़ती है? धौलाधार में। और इस धौलाधार रेंज के अंदर एक बड़ा फेमस, दोबारा से बात हो रही है, एक दर्रा पड़ता है, उस दर्रे का नाम है रोहतांग पास। रोहतांग पास, वही आपने देख लिया, तो ये मनाली को लेह से जोड़ेगा। और जो बनिहाल पास है, यहाँ से भी जम्मू के, जम्मू से श्रीनगर जाने के लिए एक राष्ट्रीय राजमार्ग है, नेशनल हाईवे वन ए। हाँ देख सकते हो, देखना चाहो तो, अदरवाइज लिख तो लो, राष्ट्रीय राजमार्ग वन ए जो बनिहाल से पास होता है। और रोहतांग से तो आप जानते ही हैं कौन सा जा रहा है, इक्कीस, श्रीनगर से दिख रहा है ना वन ए। हम्म, तो ये धौलाधार है। मसूरी नागटिब्बा के बारे में कोई ना इसमें पीक है ना कोई इसमें दर्रा है, कुछ छोटी छोटी रेंज है। ठीक है। अच्छा, इस मिडिल हिमालय के अंदर कोई भी फेमस ग्लेशियर, ग्लेशियर ही नहीं, इतनी ऊंची चोटी इसकी नहीं है। ठीक है, ये मिडिल हिमालय है। ठीक है, उसके बाद शिवालिक, लास्ट है आपकी शिवालिक। तो जो शिवालिक रेंज है ये सबसे दक्षिण में पड़ रही है, तो सबसे नवीन श्रृंखला है हिमालय की। ऊपर से नीचे चलेंगे वैसे ही नई नई होती जा रही है, तो सबसे नवीन है, यंगेस्ट है, and still in the formation stage, या अभी भी बन रही है, इसकी और ऊंचाई बढ़ रही है। ठीक है, इस शिवालिक को भी कई अलग अलग नाम से जाना जाता है। क्या क्या कहते हैं? ये वाला कलर इसके ऊपर पता नहीं दिखता भी है कि नहीं। जम्मू हिल ये कहा जाता है कहाँ? जम्मू कश्मीर में, नाम से ही पता चल रहा है इसको। और क्या आउटर हिमालय तो कहते हैं, वो तो हमने देख ही लिया, पर और छोटे छोटे रीजनल नाम है, क्षेत्रीय नाम है। चूरिया, मुरिया घाट, हाँ शिवालिक के क्षेत्रीय नाम है। जम्मू पहाड़ी कहते हैं जम्मू कश्मीर में। चुरिया मुरिया घाट इसको कहा जाता है नेपाल में। दाफला, मीरी, अभोर, मिशमी, ये कहा जाता है चारों नाम अरुणाचल प्रदेश में। अभोर, मिशमी। मैप छोड़ो, लिख लो। तो अगर आप इसको थोड़ा आगे जाकर के नॉर्थ ईस्ट का मैप देखेंगे, ये नॉर्थ ईस्ट वाले मैप दिख रहे हैं, ये वाला, तो इस नॉर्थ ईस्ट वाले मैप में नाम देखो, दिख रहा है आप देखो पहले, डाफला, अभोर, मिशमी, मीरी, दिख रहे हैं ना सारे ऐसे? हाँ, तो ये नाम है शिवालिक के। देख लो, वहां निशान लगा लो भाई, इनको पूछे जाएंगे। और इन डाफला, मीरी, अबोर, मिशमी को पहले तो ये भी ऐसे ही पूछ लेते, वेस्ट टू ईस्ट लगाओ, पश्चिम से पूर्व की ओर, तो लगे हुए हैं। डाफला वेस्ट में है, फिर है मीरी, फिर अबोर, फिर मिशमी। बहुत से फैक्ट हैं, आप सोच रहे हैं कैसे याद होंगे, हो जाएंगे। तो मुझे याद हो सकते तो आपको भी हो जाएंगे, है ना? हाँ, धीरे धीरे हो जाएंगे। पर देखो क्वेश्चन तो यही आएंगे, अब क्या कर सकते हैं। तो ये चारों अरुणाचल प्रदेश में है, वेस्ट टू ईस्ट ऐसे ही। एक्चुअली अरुणाचल प्रदेश में चारों वहां की जनजातियों का नाम भी है। तो एक आसानी ये हो गई, जब भी आपसे पूछ लें कि उत्तर पूर्व की जनजातियों के बारे में टिप्पणी करें तो इन चारों को लिखना जरूर याद रखें। ये चारों जनजातियों के नाम भी, उनके नाम पर ही पर्वत के नाम पड़े।
दाफला मेरी अबोर मिसमी दाफला मेरी अबोर दाफला मेरी अबोर अबोर सूर्य मुरिया घाट सूर्य मुरिया घाट सूर्य मुरिया घाट सूर्य मुरिया घाट दाफला मेरी अबोर मिसमी।
ठीक है, शिवालिक के बारे में कोई छोटी ही पहाड़ी है तो कोई पीक नहीं, कोई दर्रा नहीं, कुछ नहीं। बट एक विशेष बात क्या है, इस शिवाल शिवालिक के नॉर्थ की तरफ एक घाटी पड़ती है, उस घाटी को कहा जाता है दून, दून घाटी, दून वैली।
हाँ है रहते हैं ना। मेरी अबोर मिसमी।
तो ये एक्चुअली क्या है, आपकी लॉन्गिट्यूडनल वैली है,
हाँ हाँ बताओ।
लॉन्गिट्यूडनल वैली है इसके नॉर्थ में। तो लॉन्गिट्यूडनल मतलब लंबवत, लंबवत घाटी है, लॉन्गिट्यूडनल। तो ये इनको दून कहा जाता है। तो पूछ लेते दून क्या है, तो किस किस के बीच में पड़ेंगी, शिवालिक और नॉर्थ में क्या है, मिडिल हिमालय। मिडिल हिमालय और शिवालिक के बीच में पड़ने वाली घाटियों को दून कहते हैं। कहाँ? वेस्ट हिमालय में, पश्चिमी हिमालय की तरफ। किंतु इन्हीं घाटियों को द्वार कहा जाता है। किधर? सिक्किम की तरफ और असम की तरफ, ईस्ट हिमालय में। तो कुछ नाम है जैसे देहरादून, कोटली दून, पीपली दून, तो ये सब हैं आपके घाटियों में बसे हुए शहर।
घाटी है जो शिवालिक के नॉर्थ में पड़ने वाली लॉन्गिट्यूडनल वैलीज को, लंबू, लंबी घाटियों को दून का नाम दिया जाता है। सिक्किम की तरफ इसको द्वार कहते हैं, सिक्किम में और आसाम में द्वार, ठीक है। जैसे आप अभी देखो इसमें यहाँ ये नॉर्थ ईस्ट वाले मैप में ये सिक्किम दिख रहा है, सिक्किम, तो ये क्या इसके नीचे लिखा है, द्वार लिखा है ना। तो ये यहाँ पर अरुणाचल में भी, ये सॉरी वेस्ट बंगाल में भी, सिक्किम में, मतलब ईस्ट हिमालय में, अरुणाचल में, आसाम में, उधर कहते हैं द्वार। तो याद रहेंगी ये सब बातें। तो ये हो गया हमारा मिडिल हिमालय और आ, शिवालिक के बारे में। हाँ, अब हम पूर्वांचल पढ़ेंगे अगले लेक्चर जब भी होगा आपका। और एक पहले अगला नोट डाल लीजिए आप, difference between west Himalaya and east Himalaya, पश्चिमी और पूर्वी हिमालय के बीच में अंतर। तो यहाँ से शुरू करेंगे, मुझे याद दिलाना क्योंकि मुझे याद नहीं रहता है कहाँ छोटा था, है ना, तो आप इसको याद दिलाना, यहाँ से स्टार्ट करेंगे फिर पूर्वांचल।